हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है सभी के। मेरा नाम है अभिनीत सिंह एंड स्वागत है सभी का तहे दिल से अड्डा 24/7 में। शाम के छः बज चुके हैं, सो सभी को वेरी वार्म गुड इवनिंग। क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों? बढ़िया, मजे में। Good evening Swati, good evening Shilpi, good evening Neeraj, hello Ajay, क्या हाल चाल है सभी के? एकदम I hope सभी लोग मज़े में होंगे और जम के यहाँ पे आपकी पढ़ाई लिखाई चल रही होगी। तो आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं क्या, SSC JE का मॉडल नंबर पेपर वन और किसका, मेजरमेंट का, ठीक है। तो अपन लोग यहाँ पे मेजरमेंट का आज गर्दा उड़ाने वाले हैं। तो सबसे पहले फटाफट से जितने भी लोग हैं यहाँ पे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ पाए, है ना। और यहाँ पे चाय पानी, नींबू सोडा, शिकंजी पानी सब कुछ लेके बैठना, क्योंकि जो क्लास है आपकी लॉन्ग क्लास चलेगी आपकी, है ना। तो कोशिश ये रहेगी कि आज आपको मैं पूरा जो मेजरमेंट है यहाँ पे इसका रिवीजन जो है आपको करवा दूँ, ठीक है। चलिए, तो रेडी सभी लोग? Good evening Swati, good evening Saraswati, good evening Lovedeep, good evening Sunil. I hope कल जो मैराथन हुआ था आप लोगों ने उसको बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा, है ना, मज़ा आया होगा सभी को। और यहाँ पे एक चीज़ और, अभी आप लोग सोच के रखना कि अब अपने पास कौन सा दिन बचेगा, कल और परसों का जो दिन है वो अपने पास में और बचेगा, है ना। तो उसके लिए अपने को क्या करना है, यहाँ पे ये बताना है कि आप लोग कौन से सब्जेक्ट का रिवीजन चाहेंगे, पावर सिस्टम, मशीन, नेटवर्क, जो भी अब यहाँ पे कमेंट जो है आप लोग करते रहना, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। शनवी, अजय, सभी लोग यहाँ पे आ चुके हैं, तो स्टार्ट करें, क्या बोलते हो? हम्म चलिए, तो यहाँ पे देखिए पहला हमारा प्रश्न है, dynamometer type watt meter can be used. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि हमारे जो डायनामोमीटर टाइप वाट मीटर है वो यहाँ पे जो है आपका किस पावर के लिए यूज होगा, एसी, डीसी, रेक्टिफायर या फिर AC as well as DC, है ना। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं किसको, डायनामोमीटर टाइप वाट मीटर को, है ना। तो देखिए जो डायनामोमीटर टाइप वाट मीटर है, आपको कंस्ट्रक्शन डायग्राम आपके सामने है। तो देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रो डायनामोमीटर टाइप, इनफैक्ट जो इलेक्ट्रो डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट होते हैं इसमें हम क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पे दो फिक्स कॉइल यूज़ करते हैं ना। कितनी फिक्स कॉइल यूज़ करते हैं, दो फिक्स कॉइल यूज़ करते हैं यहाँ पे देखिए। और यहाँ पे जो सिंगल है आपका मूविंग कॉइल यूज़ करते हैं। ऐसा हम देखिए यहाँ पे क्यों करते हैं ना, इसका रीज़न है यहाँ पे ये जो फिक्स कॉइल है इसको हम क्या बोलते हैं, करंट कॉइल सीसी भी बोलते हैं, और ये जो प्रेशर कॉइल है इसको क्या बोलते हैं, मूविंग कॉइल बोलते हैं। तो इसका जो इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट है ये देखिए यहाँ पे लगा है, तो ये हमारा क्या है, सीसी सिंपल, और ये क्या आपका प्रेशर कॉइल, और इसी को ही क्या बोला जाता है, मूविंग कॉइल बोला जाता है ना। अब देखिए यहाँ पे ये जो मूविंग कॉइल है इससे अपना क्या अटैच रहता है यहाँ पे पॉइंटर, और ये क्या हमारा स्केल है यहाँ पे। अब आपको पता है कि हमारा जो स्केल है इधर से उधर जाएगा, है ना, यानी कि डिफ्लेक्टिंग टॉर्क मिलेगा, तो यहाँ पे आपको जो मेजर्ड वैल्यू है वो आपको शो करके दिखाई देगा, ठीक है।
अब प्रश्न यहाँ पे ये था कि ये जो फिक्स कॉइल है यहाँ पे इसको दो पार्ट में क्यों डिवाइड किया गया, क्योंकि देखिए अगर फिक्स कॉइल को आप दो पार्ट में डिवाइड करेंगे तो ये जो सेंटर है ना, सेंटर पे यहाँ पे जो आपका मैग्नेटिक फील्ड है ये कैसा मिलेगा, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो फिक्स कॉइल है फिक्स कॉइल को दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। ये रहा इसका इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट। तो यहाँ पे देखिए करंट कॉइल और प्रेशर कॉइल को, हमारी जो करंट कॉइल है यहाँ पे देखो, करंट कॉइल जो है लोड के साथ में कैसे लगा रहता है आपका, सीरीज में लगा रहता है। तो यहाँ पे सीरीज में लगा रहता है। लेट it भी यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा है वो कौन सा हो रहा है हमारा, आईसी करंट जो आपका सीसी में फ्लो हो रहा है। अब यहाँ पे जो करंट कॉइल का करंट है वो यहाँ पे जो लोड आपका लगा हुआ है इस लोड को लैग करेगा, लीड करेगा, क्या करेगा यहाँ पे देखिए, तो डिपेंड करेगा power factor of the load है ना। तो यहाँ पे जो करंट आईसी का नेचर होगा, आईसी का नेचर क्या क्या हो सकता है, देखिए लोड आपका कुछ भी हो सकता है ना, तो ये लीड भी हो सकता है, यहाँ पे लैग भी हो सकता है और आपका यूनिटी पावर फैक्टर भी हो सकता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। तो यहाँ पे whatever the power factor of the load, तो यहाँ पे जो करंट कॉइल है, करंट कॉइल का जो नेचर होगा वो क्या होगा आपका, लोड पावर फैक्टर को डिपेंड करेगा। और ये कैसा होता है हमारा, हाईली इंडक्टिव होता है। तो जनरली है ना, जनरली हमारा लोड कैसा होता है, इंडक्टिव लोड होता है आपका, that is your highly inductive load है ना। तो जनरली ये जो आपका क्या करता है यहाँ पे करंट कॉइल जो आपका सप्लाई वोल्टेज को क्या करेगा, लैग करता है ना। सो आईसी क्या होगा generally, lags VC, lags VS. बाकी डिपेंड करेगा यहाँ पे अगर लोड आपका जो लोड है हमारा कैपेसिटर है तो लीड हो जाएगा और रजिस्टिव है तो यूपीएफ हो जाएगा। अब वहीं देखिए ये हमारा क्या है, प्रेशर कॉइल, जिसे हम किसके नाम से जानते हैं, मूविंग कॉइल के नाम से भी जानते हैं। अभी जो प्रेशर कॉइल होता है ये कैसा होता है, it is your highly resistive. तो this is your highly resistive. यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई होती है as compare to the inductance. So this is the LP है ना। तो आरएस के कंपैरिजन में एलपी को मैंने यहाँ पे क्या किया, निग्लेक्ट कर दिया। तो अब यहाँ पे जो करंट मेरा आईपी होगा बताओ वो क्या होगा आपका, आईपी क्या होगा बताओ फटाफट से। सो आईपी क्या होगा, nearly nearly phase, nearly in phase with VS. तो हमारा जो फेज है फेज के साथ में, सॉरी वीएस के साथ में क्या होगा, फेज में होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे देखिए, करंट कॉइल हमेशा जो आपका वाट मीटर है लोड के साथ में कैसे कनेक्ट होगा, सीरीज में। वाइल जो प्रेशर कॉइल है हमारी पीसी, पीसी हमेशा जो सप्लाई है सप्लाई के साथ में कैसे कनेक्ट होगा, पैरेलल, या फिर इसी को क्या बोल सकते हैं, अक्रॉस द सप्लाई वोल्टेज, ठीक है। So this is all about the current coil and the pressure coil, getting. तो अब देखिए यहाँ पे जो हमारा वाट मीटर है, आप इस किसी भी वैल्यू पे यहाँ पे इसको लगा दीजिएगा। कौन सी वैल्यू को रीड करता है ऑलवेज, यहाँ पे जो एवरेज वैल्यू है एवरेज वैल्यू को रीड करेगा। और सपोज यहाँ पे एसी है तो क्या हो जाएगा हमारा, V R M S I R M S into cos phi. तो यहाँ पे जो एवरेज वैल्यू है इसको क्या करता है, रीड करेगा एवरेज वैल्यू ऑफ पावर को। और यहाँ पे जो हमारा डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट है वो आपका ए सी प्लस डी सी दोनों को ही क्या करते हैं यहाँ से मेजर करते हैं, ठीक है। I hope सभी को यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, A C as well as D C is the right option, ठीक है। मजा आया।
तो अब देखिए यहाँ पे इसके बाहर कोई भी क्वेश्चन जो हमारा नहीं जा सकता है। एक चीज़ और यहाँ पे देखिएगा, ये आपको स्केल दिख रहा होगा यहाँ पे, है ना, स्केल। अब देखिए यहाँ पे जो स्केल होता है इसमें क्या एरर देखने को मिलता है, जनरली हमारा एक पैरालैक्स एरर देखने के लिए मिलता है। कौन सा पैरालैक्स एरर यहाँ पे देखने को मिलता है। तो पैरालैक्स एरर को रिड्यूस करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, आपका जो मिरर टाइप स्केल होता है ना, कौन सा स्केल होता है दोस्तों, मिरर टाइप स्केल, है ना, याद रखना इसको, मिरर टाइप स्केल। और यहाँ पे जो पॉइंटर होता है वो कैसा होता रहा, नाइफ एज पॉइंटर होता है आपका, ठीक है। So it is your knife edge pointer यहाँ पे यूज किया जाता है किसके लिए, to reduce the parallax error. अपनी पुस्तक में लिख लेना, बोर्ड पे थोड़ा जगह कम बचे है ना। So this is the complete explanation of the electrodynamometer type watt meter. मजा आया, मजा आया तो फटाफट से बताइए यहाँ पे। तो अब इसके बाद कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। चलो अब यहाँ से अगर तुम लोगों ने अब कोई भी गलत क्वेश्चन बताया, क्योंकि इसके ऊपर अभी काफ़ी सारे क्वेश्चन आएंगे, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। Okay, because you are my सूरमास। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which of the following instrument is an integrating type instrument. ये पता है, ये वाला क्वेश्चन हर साल आता है, है ना। ये वाला जो क्वेश्चन है वो आपका हर साल यहाँ पे जो है देखने के लिए मिलता है, ठीक है। नहीं, यहाँ पे श्वेता आप गलत हो। यहाँ पे देखो हमारा जो यहाँ पे वाट मीटर का स्केल होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमारा जो स्केल होगा यहाँ पे वाट मीटर का स्केल कैसा देखने को मिलता है आपको, लीनियर स्केल देखने को मिलेगा, ठीक है। In case of watt meter यहाँ पे स्केल कैसा होगा, लीनियर। ये डिपेंड करेगा यहाँ पे कि हमारा जो इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट है उसका यूज़ कैसे किया जा रहा है। जैसे अमीटर और वोल्ट मीटर तो नॉन लीनियर होगा, पावर फैक्टर मीटर या वाट मीटर की तरह यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है तो कैसा होगा हमारा यहाँ पे लीनियर, बिकॉज जो एवरेज पावर है वो आपका डायरेक्ट डिफ्लेक्शन के जो हमारा टीडी है उसके प्रोपोर्शनल मिलता है। तो स्केल यहाँ पे जनरली कैसा देखने को मिलता है, लीनियर स्केल देखने को मिलता है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे, और देखिए हर साल ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि which of the following is your integrating type instrument, है ना। अब देखिए यहाँ पे इसका जो आंसर है वो आपको रटा ही होगा, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, एनर्जी मीटर। अब यहाँ पे ये जो इंटीग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट हम इसको क्यों बोल रहे हैं ना, अब देखिए इंटीग्रेशन आपने कक्षा बारह से पढ़ रखा होगा ना, तो जनरली हमारा जो इंटीग्रेशन होता है किसी भी चीज़ का, इंटीग्रेशन किसको रिप्रेजेंट करता है, एवरेज वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है ना। सॉरी, यहाँ पे जनरली जो इंटीग्रेशन है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, एरिया को रिप्रेजेंट करता है। अगर किसी का आपको एरिया निकालना है तो इंटीग्रेशन निकाल दिया यहाँ से। अब जो एनर्जी मीटर है क्या करता है, टोटलाइज द इवेंट, है ना। तो टोटलाइज द इवेंट मतलब यहाँ पे एवरेज अगर पावर आपको निकालनी है तो अगर किसी भी चीज़ का अगर एवरेज हमें निकालना है तो एवरेज क्या हो जाता है हमारा, एरिया अपॉन टाइम पीरियड, है ना। अब आपने यहाँ पे जो यूनिट है वो एक पर्टिकुलर टाइम के लिए कंज्यूम किया होगा, है ना। तो अगर यहाँ पे मैं जो पावर है, पावर को अगर टाइम से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या बन जाएगा हमारा, एनर्जी बन जाएगा, ठीक है। So this is your energy ना। अब देखिए यहाँ पे ये रहा आपका एनर्जी मीटर, इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पे ये वही शख्स है।
ठीक है शिल्पी, मैं ट्राई करता हूँ। एक्चुअली उस बोर्ड में कोई प्रॉब्लम हो गई थी इसलिए मैं नहीं कर पाया, बट यहाँ पे मैं फिर से आपके लिए वो जो आ, अलग से पीडीएफ उसका बना के आज रात तक कोशिश करूँगा एनी how जो पीडीएफ है वो मैं आपको दे पाऊँ, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखो इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर है ना, तो जितने भी हमारे एनर्जी मीटर होते हैं वो यूनिवर्सली कैसे होते हैं, they all are the induction type energy meter. तो they are the induction type energy meter. तो इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर हमारे यूनिवर्सली किसके लिए यूज़ होते हैं, मेजरमेंट ऑफ एनर्जी के लिए यूज़ होते हैं। आप सबके घर में लगा ही रखा होगा ना। तो अब देखिए इस डायग्राम को यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे जो एनर्जी मीटर होता है, एनर्जी मीटर में आपका यहाँ पे एक शंट मैग्नेट होता है, दूसरा क्या होता है सीरीज मैग्नेट, जो कि आपको दिख रहा है ना। तो यहाँ पे एक मैग्नेट ये हो गया, शंट और सीरीज मैग्नेट हो गया। अब इसमें एक प्रेशर कॉइल होता है और एक क्या होता है मूविंग कॉइल। तो ये आपको दिख रहा है, ये हमारा क्या है यहाँ पे प्रेशर कॉइल। प्रेशर कॉइल को हम क्या बोलते हैं मूविंग कॉइल, और ये आपका करंट कॉइल, इसी को हम क्या बोलते हैं फिक्स कॉइल बोलते हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखिए ये रहा हमारा ब्रेकिंग मैग्नेट, और यहाँ पे जो है किसकी पोजीशन दी जाती है, हमारी जो डिस्क होती है ना, डिस्क की पोजीशन यहाँ पे हिडन है, डिस्क है ना, जहाँ पे आपका जो पॉइंटर है वो हमारा लगा रहता है, ये डिस्क आपका बना भी हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से जैसे ही आप सप्लाई दोगे इमीडिएटली, तो यहाँ से जो हमारी मैग्नेट्स हैं फ्लक्स प्रोड्यूस करेंगी। उसके बाद में यहाँ पे जो मूविंग कॉइल है इसमें क्या होगा, टॉर्क प्रोड्यूस होगा, जिससे हमारा पॉइंटर है वो क्या होगा, डिफ्लेक्ट होगा आपका, ठीक है। और यहाँ पे जो एनर्जी मीटर है क्या करेगा, पर्टिकुलर टाइम के लिए इवेंट को क्या करेगा, टोटलाइज करेगा, है ना। जैसे एक महीने का बिल आता है तो एक महीने के लिए क्या करता है, टोटलाइज करता है ना। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, इंटीग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे जितना हमारा इवेंट है उसका क्या करता है, यहाँ पे सम करता है आपका, ठीक है। इतनी सी बात समझ में आई यहाँ पे। चलिए और यहाँ पे देखिए जो एनर्जी मीटर है, तो एनर्जी मीटर पे यहाँ पे देखिए तीन फॉर्मूले आपके बनते हैं जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सबसे पहले एनर्जी रिकॉर्डेड, यहाँ पे कितनी एनर्जी रिकॉर्डेड की जाती है, तो कैसे निकालेंगे, number of revolution made by disc, है ना, यानी कि डिस्क के revolution divided by energy meter constant. अगर नहीं गिवन है आपको, डायरेक्ट नहीं गिवन है, तो एनर्जी मीटर कांस्टेंट कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे, तो energy meter constant is given by number of revolution divided by kilowatt hour. Kilowatt hour क्या हो जाएगा, P is equal to V I cos phi into ten to the power minus three हो जाएगा हमारा, ना। और यहाँ पे देखिए क्रीपिंग एरर, क्रीपिंग एरर क्या होता है, number of revolution due to the creeping divided by the total number of revolution made by the load. यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेना, परसेंटेज में निकाल लेना। अब आप मुझसे पूछ सकते हैं कि सर क्रीपिंग क्या होता है ना, क्रीपिंग एरर है ना। अब देखिए जो क्रीपिंग एरर है हमारा एनर्जी मीटर में क्या होता है, तो जनरली देखिए ओवर फ्रैक्शन कंपनसेशन की वजह से यहाँ पे ये जो डिस्क है ना, डिस्क है ना, यहाँ पे जो डिस्क है, डिस्क के थ्रू यहाँ पे देखिए जो पॉइंटर है ये हमारा स्केल लगा है यहाँ पे, और ये रहा आपका पॉइंटर है ना।
अब यहाँ पे मान लीजिए आप कोई भी यहाँ पे लोड जो है कंज्यूम नहीं कर रहे हैं, मतलब आपकी घर के जो सारे के सारे यहाँ पे लोड हैं वो क्या है आपके स्विच ऑफ है हमारे, है ना। अब अगर स्विच ऑफ है यहाँ पे सारे के सारे लोड, तो यहाँ पे एनर्जी मीटर की रीडिंग जीरो होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए आपका जो यहाँ पे करंट कॉइल है इसके थ्रू होके कुछ करंट क्या करने लगता है, लीक करने लगता है ना, जिसकी वजह से यहाँ पे जो मीटर की रीडिंग है वो क्या होता है, कंटिन्यूसली चलती रहती है ना, और आपकी जो एनर्जी है वहाँ पे शो होती है, मतलब आपको सीधा सीधा एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा, है ना। अब देखिए यहाँ पे ये जो क्रीपिंग एरर है जनरली किसकी वजह से आता है, ओवर फ्रैक्शन कंपनसेशन की वजह से आता है, ओवर वोल्टेज कंपनसेशन की वजह से यहाँ पे आ जाता है। तो इसको रिड्यूस करने के लिए यहाँ पे देखिए डिस्क होती है ना, इस तरीके की डिस्क होती है हमारी एनर्जी मीटर की, और यहाँ पे डिस्क के अपोजिट साइड में हम क्या करते हैं, दो होल्स करते हैं। सो यहाँ पे drilling of holes, drilling of holes, holes को क्या करते हैं यहाँ पे हम ड्रिल करते हैं, तो जिसकी वजह से अगर यहाँ पे लीकेज करंट हमारा होता भी है तो जो एनर्जी मीटर है उसकी रीडिंग आपको शो नहीं होगी इन केस ऑफ अगर आपके सारे जो लोड हैं वो क्या है आपके बंद है, ठीक है। तो यहाँ पे क्रीपिंग एरर को हम रिड्यूस करने के लिए करते हैं, डिस्क के अपोजिट साइड में जो होल्स है उनको ड्रिल करते हैं, ठीक है। So this is the complete explanation, I hope you okay with that, है ना। चलिए इसके स्क्रीनशॉट ले लेना सभी लोग, बहुत काम आएगा एग्जाम में। अगले क्वेश्चन पे चलिए, और अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, ठीक है। आ, कल रैपिड फायर रिवीजन ही होगा आप लोगों के लिए, बहुत कुछ कल के जो दो दिन होंगे आप लोगों के लिए सब कुछ तैयार है यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे श्वेता, वैभव सभी लोग अच्छे से यहाँ पे आंसर कर रहे हैं। और यहाँ पे यार आज इतने कम लोग क्यों हैं ना, मतलब दो दिन लास्ट में बचे तो कॉन्फिडेंस डाउन है क्या। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे चलते हैं। The scale of moving iron instrument is, यहाँ पे जो हमारा मूविंग आयरन होगा, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट का क्या होगा, फटाफट से बताइए क्या होगा, bit fast. Moving iron instrument है ना, तो देखिए मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट है ना। अब यहाँ पे जो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट होते हैं इसका जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है मूविंग आयरन का टीडी, टीडी क्या होता है हमारा one upon two half I square D L upon D theta, इसको याद रखना, यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा। और जो कंट्रोलिंग टॉर्क होता है टीसी, ये क्या होता है हमारा के थीटा। अब आपको पता है कि स्टडी स्टेट में कंट्रोलिंग टॉर्क और हमारा जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क है क्या होता है, इक्वल एंड अपोजिट होता है ना। तो जैसे ही हमारा टीडी और टीसी इक्वल होगा, आपकी जो भी पॉइंटर की मेजर्ड वैल्यू वो आपको शो हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे देखो थीटा क्या हमारा डिफ्लेक्शन, तो दोनों इक्वेशन को यहाँ पे इक्वेट करेंगे, TC is equal to TD कर दो यहाँ पे, उसके बाद में थीटा यहाँ पे देखिए तो थीटा क्या आ जाएगा, directly proportional to the I square. अब यहाँ से स्केल कैसा निकल रहा है, यहाँ पे नॉन लीनियर स्केल यहाँ पे देखने को मिल रहा है ना, नॉन लीनियर।
अब यहाँ पे देखो, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो स्केल है इसको लीनियर कराना है ना। तो स्केल को लीनियर करने के लिए अपने को यहाँ पे जो थीटा है और जो आपका जो D L upon D theta है, इसी को आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। तो अगर लोअर वैल्यू है ना, लोअर वैल्यू पे अगर आप यहाँ पे लोअर वैल्यू ऑफ थीटा अगर इसको आप एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे तो practically it is not possible, D L upon D theta will be very high है ना। तो यहाँ पे लोअर वैल्यू ऑफ थीटा पे आप देखेंगे कि जो स्केल आपका कैसा देखने को मिलता है, क्रैम्प्ड स्केल जो है देखने के लिए मिलता है रादर देन लीनियर स्केल। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, क्रैम्प्ड। अगले क्वेश्चन पे चलिए। A DC ammeter has resistance of 0.1 ohm and current range कितना हमारा दे रखा है 0 to 100 ampere. If the range is extended to कहाँ से 500 एम्पियर तक, then required value of shunt resistance है ना। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि आपको मीटर की रेंज इंक्रीज करने के लिए शंट वैल्यू आपसे निकालना है। अब देखो इस तरीके के क्वेश्चन डेफिनेटली एक आएगा, ठीक है। सर क्लीन सेव में बहुत मस्त लग रहा है, ये किसने कहा कि क्लीन सेव है? नहीं यार, मतलब लगता है <laughs> फेस पे लाइट ज़्यादा आ रही है, ठीक है, मैं कभी नहीं रखता क्लीन व्लीन। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए यहाँ पे। तो प्रीति, गगन, बबीता, नैना सभी लोग यहाँ पे बहुत अच्छे से आंसर कर रहे हैं। बिट फास्ट सभी लोग यहाँ पे गर्दा उड़ाइएगा, फटाफट से बताइएगा यहाँ पे बिट फास्ट। देखो अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को ना ध्यान से समझो। तो ये रहा हमारा अमीटर है ना, सभी लोग ध्यान से देखेंगे, अगर एग्जाम में कभी भूल भी जाओ तो यहाँ पे देखिए कॉन्सेप्चुअल किस तरीके से हमें बनाने चाहिए। तो यहाँ पे देखो है ना, तो यहाँ पे ये रहा क्या है हमारा, ये मीटर हो गया, ये रहा हमारा मीटर। अब आपको पता है कि जो हमारे पीएमएमसी मीटर होते हैं ना, तो ये याद रखना यहाँ पे इसकी रेंज कितनी होती है, 100 मिली एम्पियर से लेके 100 मिली वोल्ट तक ये क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मीटर के थ्रू क्या होगा हमारा, मीटर करंट आईएम जाएगा हमारा, है ना। आईएम को क्या बोलते हैं हम यहाँ से, फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट। अब यहाँ पे ये हमारा सप्लाई है। अब मान लो आपने यहाँ पे करंट जो रेंज है ये क्या करनी है, आपको इंक्रीज करनी है। तो अगर यहाँ पे मीटर की रेंज हमारी कितनी है, हंड्रेड सॉरी फिफ्टी मिली एम्पियर है, आपने सोचा यहाँ पे इंक्रीज किया रेंज, तो क्या होगा, यहाँ पे गड़बड़ हो गया कि नहीं हो गया, है ना, यानी कि स्केल गया काम से हमारा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, करंट को बाईपास कराने के लिए एक low value of shunt resistance यहाँ पे लगा देते हैं, क्या, आर एस एच। अभी जो शंट रेजिस्टेंस का कंस्ट्रक्शन है, यहाँ पे जो शंट रेजिस्टेंस है किसका मिलके बना होता है हमारा, ये जो है आपका मैग्निन से मिलकर आपका ये बना होता है, मैग्निन का। और यहाँ पे इसका जो अल्फा होता है, टेम्परेचर कोएफिशिएंट, ये काफ़ी क्या होता है, लो होता है, इस चीज़ को याद रखना, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, और ये करंट क्या हमारा, current is to be measured, यानी कि जो आपको मीटर की रेंज बढ़ानी है।
और यहाँ से आपका जो करंट है ये क्या हो जाएगा, आपका एक्स्ट्रा करंट जो होगा बाईपास हो जाएगा। अब मुझे बताओ यहाँ पे जो आर एस एच की रेंज है ये क्या होनी चाहिए, मीटर का रेजिस्टेंस यहाँ पे डेफिनेटली कुछ ना होगा, let it be R M. तो आर एस एच जो है आर एम से ज़्यादा होगा या फिर कम होगा? ऑफकोर्स कम होगा, क्योंकि current always follow the zero resistance path और मिनिमम रेजिस्टेंस पाथ। तो अगला कॉन्सेप्ट यहाँ से क्या बना कि आर एस एच का वैल्यू हमेशा आर एम से क्या होगा, कम होगा हमारा। अब देखिए यहाँ से अपने को क्या निकालना है, ये जो आर एस एच की रिक्वायर्ड वैल्यू है अपने को निकालना है। तो देखो यहाँ पे सर्किट के थ्रू अगर देखें दोनों पॉइंट का यहाँ से आपका जो वोल्टेज होगा वो कैसा होगा, सेम वोल्टेज होगा कि नहीं होगा, क्योंकि पैरेलल में हमारा वोल्टेज सेम होता है। तो यहाँ पे ड्रॉप को इक्वेट कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ से फॉर्मूला भी रख सकते हो। तो यहाँ पे R S H equal to क्या हो जाएगा, R M upon M minus one, where M क्या होता है हमारा मल्टीप्लाइंग पावर, और एम की वैल्यू क्या होती है, current is to be measured divided by the meter current. तो यहाँ पे कितना करंट आप इंक्रीज कर रहे हो, 500, और मीटर करंट कितना दे रखा है आपको, कहाँ गया ये रहा 100 है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाइंग पावर कितना आ गया हमारा, 5 एम्पियर आ गया, और यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना दे रखा है, ये 0.1 दे रखा है। बस यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए, तो आर एम कितना आ गया हमारा 0.1 डिवाइडेड बाय 5 माइनस 1, ठीक। अब इसको आगे आप सॉल्व कर लीजिए, तो यहाँ से जो हमारा आंसर है वो आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है सभी को? कोई दिक्कत समस्या परेशानी हो तो बताओ। गुड इवनिंग पयास, कोई बात नहीं है, देर आए दुरुस्त आए, है ना। अभी तीन चार क्वेश्चन निकले, लेकिन काफ़ी जो इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन था वो निकल गया, तो वीडियो को वापस से देख लेना। चलो फटाफट से बताइए। अच्छा, अभी कोई क्वेश्चन पूछ रहा था जिसमें मैं उसका जवाब नहीं दे पाया था कि क्रैम्ड का मतलब क्या होता है। देखो क्रैम्ड का मतलब होता है कंप्रेस्ड स्केल, है ना, कंप्रेस्ड स्केल, और इसका मतलब होता है कि लोअर वैल्यू और हाई वैल्यू के बीच में ऑलमोस्ट आपको लीनियर स्केल मिलना, ये मतलब होता है किसका, क्रैम्ड का। चलो, megger is an instrument to measure. तो देखिए ये अभी अभी मैंने आपको नहीं बताया मेगर के बारे में। तो देखिए मेगर जो है बेसिकली ये रहा आपकी आंखों के सामने, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो हाई रेजिस्टेंस मेजरमेंट है ना, तो आपको पता है कि जो हमारा हाई रेजिस्टेंस होता है, हाई रेजिस्टेंस, तो हाई रेजिस्टेंस किसकी क्वालिटी में आता है हमारा जनरली, अगर हमारा जो आर है ग्रेटर देन क्या है आपका 100 किलो ओम, है ना, तो यहाँ पे जनरली किसके कैटेगरी में आता है, हाई रेजिस्टेंस की कैटेगरी में आता है। और हाई रेजिस्टेंस जनरली किसका होता है, कंडक्टर का तो हो नहीं सकता हाई रेजिस्टेंस ऑब्वियसली, है ना। किसका होता है हाई रेजिस्टेंस हमारा, यहाँ पे देखिए हाई रेजिस्टेंस जो है हमारा किसका होगा, यहाँ पे जो इंसुलेशन होता है ना, इंसुलेशन का जो रेजिस्टेंस है वो कैसा होता है हमारा, हाई रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, इंसुलेशन रेजिस्टेंस।
तो इंसुलेशन रेजिस्टेंस क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं है ना। तो देखिए मोटर की वाइंडिंग हो गई हमारी, फ़ैन की वाइंडिंग हो गई हमारी, है ना, आपने देखा ही होगा। तो मोटर हो गया, जनरेटर हो गया, केबल हो गया, इन सब में इंसुलेशन प्रोवाइड किया जाता है। जनरली वो रेजिस्टेंस क्या होता है, बहुत ज़्यादा हाई होता है, ठीक है, जो कि लीकेज करंट को प्रिवेंट करता है। अब यहाँ पे देखो आर ग्रेटर देन हंड्रेड ओम, ये भी याद रखना, ठीक है। अब यहाँ पे इसको मेजर करने के लिए जो सबसे बेस्ट मेथड है वो कौन सा होता है हमारा, मेगर होता है हमारा। तो अब यहाँ पे देखिए, सो ये हो गया हमारा मेगर हो गया हमारा, और कौन सा होता है हमारा loss of charge method, loss of charge हो गया हमारा, loss of charge method. And कौन सा हो गया हमारा, एक डायरेक्ट डिफ्लेक्शन मेथड हो गया, डायरेक्ट डिफ्लेक्शन मेथड। इन चारों को याद रखना है ना, कभी कभी नाम ही सिर्फ पूछ लिया जाता है। और कौन सा होता है हमारा, मेगा ओम ब्रिज मेथड, ठीक है, मेगा ओम ब्रिज मेथड। ये हमारे चार मेथड होते हैं किसको, मेजरमेंट ऑफ हाई रेजिस्टेंस। अब देखो इसमें से सबसे जो बेस्ट है वो हमारा कौन सा है यहाँ पे, ये आपकी आंखों के सामने जो कि चमक रहा है आपका, है ना, मेगर। तो अब देखिए मेगर में यहाँ पे क्या होता है, हमारे मेगर के कंस्ट्रक्शन में हम यहाँ पे दो क्या यूज़ करते हैं, प्रेशर कॉइल यानी कि मूविंग कॉइल, और दो यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, जो करंट कॉइल है इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। PC and CC, sorry single PC and single CC use करते हैं यहाँ पे। जैसे कि आपको दिख रहा होगा सिंगल पीसी और जो सिंगल सीसी ये यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, जस्ट वेट, सॉरी, यहाँ पे टू पीसी और टू सीसी यूज़ किया जाएगा यहाँ पे मेगर के अंदर, दो प्रेशर कॉइल और दो हमारे मूविंग कॉइल। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम जिसका रेजिस्टेंस आपको मेजर करना होता है तो यहाँ पे हम क्या रहते हैं, ये टर्मिनल रहता है और यहाँ पे हम जो है जो इंसुलेशन रेजिस्टेंस है टेस्टेड उसको यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, परमानेंट मैग्नेट यूज़ करते हैं, जो कि यहाँ पे क्या करते हैं, फ्लक्स आपको प्रोड्यूस करते हैं। अब यहाँ पे मेगर को कभी अलग से सप्लाई नहीं दिया जाता है ना, तो यहाँ पे जो सप्लाई है हमारी, सप्लाई के लिए हम यहाँ से क्या यूज़ करते हैं, जो आपका हैंड ड्रिवन जनरेटर है ये आपका यूज़ करते हैं ना। इसमें एक ऐसा लगा रहता है हत्ता है ना, ऐसे चलाने के लिए, तो यहाँ से हम क्या करते हैं उसको चलाते हैं और यहाँ पे जनरेट हो जाता है। और इसकी जो स्पीड होती है वो कितनी होती है, फिक्स होती है 160 आरपीएम, जो कि कई बार जो है हमारा एग्जाम में पूछा गया हमारा मेगर का 160 आरपीएम जो है इसकी फिक्स स्पीड होती है, इसको याद रखना, ओके। अब देखिए जो मेगर है हमारा, यहाँ पे मेगर का जो पॉइंटर है इसको किसी भी कंट्रोलिंग टॉर्क की ज़रूरत नहीं होती है। अब आप कहेंगे सर हमने तो पढ़ा है कि यहाँ पे ज़रूरत होती है ना। अगर आप यहाँ पे ए के साहनी को पढ़ते हैं तो देखिएगा ए के साहनी में साफ साफ लिखा है कि यहाँ पे मेगर में किसी भी कंट्रोलिंग टॉर्क की ज़रूरत नहीं होती है। अगर कोई आपसे ऑब्जेक्शन करे तो उसको दिखा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे किसी भी कंट्रोलिंग टॉर्क की आपको ज़रूरत नहीं होती है। सप्लाई कौन देगा यहाँ पे, सेल्फ हैंड ड्रिवन जनरेटर, तो अलग से ऑक्सिलरी पावर सोर्स की यहाँ पे ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। So this is the complete explanation. तो अब यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, इंसुलेशन रेजिस्टेंस। और इंसुलेशन रेजिस्टेंस किसी का भी हो सकता है यहाँ पे ना, केबल का हो सकता है, ट्रांसफार्मर का हो सकता है, मोटर का हो सकता है हमारा, है ना, और किसका हो सकता है, जनरेटर का हो सकता है। चलो मजा आया।
आगे बढ़ते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ। Which instrument has the lowest resistance? कौन सा इंस्ट्रूमेंट का यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है वो कैसा होगा हमारा, लोवेस्ट इंस्ट्रूमेंट का, सॉरी लोवेस्ट रेजिस्टेंस होगा। तो यहाँ पे बहुत अच्छे हैं ना, शानदार जानदार। तो यहाँ पे वर्षा, वैभव, बबीता, शिवम, अजय एंड शिल्पी और श्वेता, स्वाति, इंदिरा, सभी लोग एकदम है ना कसम से गर्दा उड़ा रहे हैं, मज़ा आ रहा है। चलो अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं कि which instrument has the lowest resistance. तो देखिए यहाँ पे ammeter, volt meter, megger and frequency meter. अब देखिए यहाँ पे फ्रिक्वेंसी मीटर तो बेचारा फ्रिक्वेंसी को मेजर करता है ना, और यहाँ पे मेगर हम किसका यूज़ करते हैं, इंसुलेशन रेजिस्टेंस को। बचा क्या यहाँ पे अमीटर और वोल्ट मीटर है ना। तो देखिए डोंट बी कंफ्यूज है ना, यहाँ पे आप जनरली किस में कंफ्यूज होते हैं, voltage source, current source, ammeter, volt meter, चारों चीज़ें डिफरेंट चीज़ें हैं ना। तो यहाँ पे देखिए अमीटर के अंदर जो लॉसेस होते हैं, लॉसेस क्या होते हैं आपके, I square into R A. तो आप करंट का तो कुछ कर नहीं सकते ना, तो यहाँ पे देखो ऑब्वियसली आर ए के हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस, तो इसकी वैल्यू कम रखोगे ना, जिससे क्या हो आपका इंस्ट्रूमेंट के अक्रॉस ड्रॉप आपका कम से कम हो, या फिर जो लॉसेस हैं वो क्या होंगे आपके कम से कम हो। तो यहाँ पे जो सर्किट के अंदर करंट का इफेक्ट कम होगा और जो आपका मीटर है आपका इसमें रीडिंग जो आपका एरर है मेजरमेंट में कम से कम आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर वोल्ट मीटर की बात करें तो पीवी क्या होता है हमारा, V square by R V. तो अब यहाँ पे देखो लॉसेस को कम करने के लिए आर वी क्या होना चाहिए, शुड बी हाई। और यहाँ पे अगर हाइपोथेटिकली अगर आइडियल केसेस में बात करें तो आइडियल केसेस में आर ए कितना होगा यहाँ पे जीरो, और यहाँ पे देखिए आइडियल केसेस की बात करें तो आर ए कितना होगा, सॉरी आर वी कितना होगा हमारा, it should be infinite. But आपको पता है ना जीरो हो सकता है ना ही हमारा क्या हो सकता है, इनफाइनाइट हो सकता है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, it should be low and it should be high. चलिए तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, अमीटर। <clears throat> आगे बढ़ते हैं अगले <coughs> क्वेश्चन की तरफ। The moving coil in dynamometer type watt meter is connected. अब अगर देखो आप लोगों ने यहाँ पे गलत आंसर बताया ना तो तौहीन होगी आज के सेशन की। चलिए सभी लोग फटाफट से सही आंसर बताएंगे यहाँ पे, बिट फास्ट बताइए फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन। एवरीवन क्या होगा राइट आंसर?
चलिए देखिए यहाँ पे तो वाट मीटर का क्वेश्चन है और वाट मीटर के क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था मूविंग कॉइल, है ना। तो मूविंग कॉइल हमारा नथिंग बट क्या होता है, मूविंग कॉइल जो पीसी पीसी और ये हमेशा कहाँ पे लगा रहता है, across the supply. So option B is the right option. तो यहाँ पे तन्मय और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर अजय शिवम, ठीक है, सभी ने यहाँ पे ठीक आंसर बताया है, किसी ने गलत तो नहीं बताया। हम्म, ठीक है, सभी ने ठीक बताया है ना। चलो बहुत सही। ये ये ऑप्शन वाला कौन था यहाँ पे, बबीता। यहाँ पे ए ऑप्शन my dear कैसे हो गया? अभी अभी मैंने आपको देखिए यहाँ पे पूरा समझाया था, पूरा एक्सप्लेन किया था कि किस तरीके से यहाँ पे जो हमारा रेजिस्टेंस, सॉरी जो वाट मीटर के कनेक्शन है वो हमारे होते हैं ना, फिर भी आपने गलत आंसर बताया। इस तरीके की मिस्टेक मत कीजिएगा। To increase the range of volt meter, हमें देखिए वोल्ट मीटर की यहाँ पे रेंज इंक्रीज करना है, तो वोल्ट मीटर की रेंज इंक्रीज करने के लिए हम क्या करेंगे, चलो बताओ फटाफट से क्या होगा, फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। चलो देखो, तो यहाँ पे पयास बबीता सभी लोगों ने ठीक ऑप्शन बताया है। तो up to increase the range of volt meter. अब देखिए सपोज आपके पास में क्या है, यहाँ पे अमीटर है ना, अमीटर अगर आपके पास में यहाँ पे है तो अमीटर से हम क्या करेंगे, यहाँ पे वोल्ट मीटर में अगर कन्वर्ट करेंगे तो हम यहाँ पे क्या लगा देते हैं, एक सीरीज रेजिस्टेंस जो है लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, सीरीज रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा देते हैं। तो यहाँ पे वोल्ट मीटर की रेंज इंक्रीज करने के लिए हम यहाँ पे ये जो आर एस है इसकी वैल्यू कैसी होनी चाहिए, ऑफकोर्स सीरीज में लगा then it should be very high. तो यहाँ पे आर एस की वैल्यू कैसी होनी चाहिए, हमारा आर एस जो है आपका हाई वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, high resistance in connected in series with the meter, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे मेरा एक क्वेश्चन है, आप लोगों ने टेम्परेचर एरर है ना, टेम्परेचर एरर के बारे में तो सुना होगा ना। तो टेम्परेचर एरर को रिड्यूस करने के लिए हम अमीटर के केस में क्या करते हैं, एक जो स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस है स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते हैं ना। जनरली यहाँ पे क्या आता है, हमारा जो मीटर है मीटर में क्या आता है, टेम्परेचर एरर देखने को मिलता है। तो टेम्परेचर एरर को रिड्यूस करने के लिए इन केस ऑफ अमीटर है ना, अमीटर के केस में हम क्या करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे जो मीटर है इसके सीरीज में इसके साथ में क्या लगा देते हैं, यहाँ पे एक जो स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस है वो दोस्तों लगा देते हैं ना। तो ये आर एस एच हो गया, ये हमारा आर एम हो गया, ये क्या हो गया हमारा आर, तो दिस is are swamping. अब यहाँ पे देखिए ना, ये जो स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस है क्या करता है, यहाँ पे जो टेम्परेचर की वजह से यहाँ पे इफेक्ट आता है उसको रिड्यूस करता है, क्योंकि यहाँ पे आर टी इक्वल टू क्या होता है, आर टी इक्वल टू होता है R naught one plus alpha T. तो यहाँ पे अल्फा डेल्टा टी है ना, तो यहाँ पे जो स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस है ये भी किसका बना होता है, याद रखना मैग्निन का। किसका बना होता है, मैग्नीन का मिलके बना होता है यहाँ पे, और यहाँ पे सीरीज में मीटर के साथ में कनेक्ट होता है आपका, और जनरली इसकी वैल्यू हाई होती है। अगर मैं यहाँ से अब आपसे आर एस एच का वैल्यू पूछूँ तो क्या हो जाएगा, आप लोग घबरा जाएंगे कि सर ओ तेरे की अब क्या होगा, अब कैसे निकालेंगे। कुछ नहीं, यहाँ पे ये सीरीज में लगे हैं ना, तो सारा एक्सप्रेशन सेम रहेगा, तो आर एम क्या हो जाएगा, R M plus R swamp divided by क्या हो जाएगा, एम माइनस वन हो जाएगा। तो इसमें इतनी घबराने परेशान वाली होने वाली कौन सी बात है, ठीक है। चलिए अब यहाँ क्या रेजिस्टेंस के केस में, सॉरी वोल्ट मीटर के केस में मुझे बताओ, क्या यहाँ पे जो स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस है इसकी जरूरत पड़ेगी? बोलो हाँ या ना। यहाँ पे क्या जो हमारा वोल्ट मीटर है, वोल्ट मीटर के केस में क्या आप एडिशनली यहाँ पे स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस लगाओगे टेम्परेचर के इफेक्ट को मिनिमाइज करने के लिए, टेम्परेचर एरर को? फटाफट से बताइए। यहाँ पे नहीं आ जाए, ये आप यहाँ पे गलत बोल गए है ना। यहाँ पे देखो ऑलरेडी यहाँ पे जो सीरीज रेजिस्टेंस है ये कैसा है हमारा हाई, ये ऑलरेडी यहाँ पे सीरीज रेजिस्टेंस आपका हाई जो है आपका मीटर के साथ में कैसे लगा है, यहाँ पे सीरीज में लगा है कि नहीं लगा है ना। तो ऑलरेडी यहाँ पे जो सीरीज मल्टीप्लाई रेजिस्टेंस है ये आपका किसका काम करेगा, स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो ध्यान रखना PMMC volt meter does not require any swamping resistance, जैसा कि यहाँ पे पयास, शिवानी, इन लोगों ने बिल्कुल ठीक बताया, यहाँ पे बबीता, श्वेता, अब अजय ने भी ठीक बताया। तो यहाँ पे लिख लेना does not require any swamping resistance, does not require R swamping, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए। The gravity control torque in a gravity controlled meter is proportional to. तो अब देखिए यहाँ पे हो सकता है कई लोगों को यहाँ पे चीज़ पता होगा <clears throat> यहाँ पे ग्रेविटी कंट्रोल इंस्ट्रूमेंट के बारे में। तो जनरली देखिए जो हमारा पावर सिस्टम होता है ना, तो वहाँ पे जो पैनल इंस्ट्रूमेंट होते हैं हमारे ना, जो आपके पैनल टाइप इंस्ट्रूमेंट होते हैं, तो पैनल टाइप इंस्ट्रूमेंट में हम यहाँ पे जनरली क्या यूज़ करते हैं, जो ग्रेविटी कंट्रोल इंस्ट्रूमेंट है वो यूज़ किए जाते हैं। अब मतलब क्या होता है ग्रेविटी कंट्रोल का, देखिए हमारे जो यहाँ पे पॉइंटर का मूवमेंट हमें दो तरीके से कंट्रोल किया जाता है ना। पॉइंटर का जो मूवमेंट है हमारा दो तरीके से कंट्रोल किया जाता है। एक तो आपका कैसे स्प्रिंग कंट्रोल होता है, दूसरा हमारा एक स्प्रिंग कंट्रोल होता है, और दूसरा कौन सा होता है हमारा ग्रेविटी कंट्रोल होता है ना। तो अब देखिए यहाँ पे ग्रेविटी कंट्रोल इंस्ट्रूमेंट के दर्शन कीजिए। So this is a gravity control instrument. तो यहाँ पे देखिए ये स्केल है, ये हमारा पॉइंटर है, और यहाँ पे क्या लगा है आपका कंट्रोलिंग वेट लगा है आपका यहाँ पे, और ये बैलेंसिंग वेट लगा है किसके लिए, ग्रेविटेशनल फोर्स को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए अगर मैं इसका फेजर बनाऊँ यहाँ पे, तो ये देखिए ना, ये वाला कंपोनेंट देखिए यहाँ पे ये रहा हमारा theta, that is your deflection, और ये क्या है हमारा डब्ल्यू साइन थीटा। अब ग्रेविटी कंट्रोल इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, whatever I explain you यहाँ पे आपका ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना एक, ठीक है। अब देखिए जो ग्रेविटी कंट्रोल इंस्ट्रूमेंट है, तो यहाँ पे जो हमारा थीटा है यानी कि जो डिफ्लेक्शन टॉर्क है डायरेक्टली किसके प्रपोर्शनल निकलता है, टी डी, आपको यहाँ पे दिख रहा है डब्ल्यू साइन थीटा। तो यहाँ पे ये हमारा जो साइन थीटा है, साइन थीटा के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ग्रेविटी कंट्रोल इंस्ट्रूमेंट कहाँ पे यूज किए जाते हैं, इसको याद रखना। ग्रेविटी कंट्रोल इंस्ट्रूमेंट हमारे जो पैनल टाइप इंस्ट्रूमेंट होते हैं, पैनल टाइप इंस्ट्रूमेंट्स में यूज किए जाते हैं, ठीक है। चलो मजा आया। अगला क्वेश्चन देखो, swamping resistance is used to compensate the error due to. तो देखिए जितना मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसके आगे जो क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पे दिखते जा रहा है ना। तो क्या हो जाएगा राइट ऑप्शन यहाँ पे देखिए, टेम्परेचर वेरिएशन है ना। तो टेम्परेचर एरर को रिड्यूस करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, जो स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस है प्रभु यूज़ किया जाता है इसको। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे two metre X and Y. ये क्वेश्चन हर साल आता है ना, इस टाइप का क्वेश्चन देखिए हर साल आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। चलो बताओ फटाफट से क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। यार गर्दा उड़ा दीजिए यहाँ पे, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही बताया, यहाँ पे ऑलवेज वर्टिकली माउंटेड होते हैं हमारे पैनल टाइप इंस्ट्रूमेंट है, बिल्कुल ठीक बताया। चलो तो यहाँ पे देखिए प्रीति, वैभव एंड संगीता, अजय, वर्षा, धर्मराज, सनवी, सुनील, अजय, अक्षय, गर्दा उड़ा रहे एकदम, बहुत बढ़िया, शानदार, जानदार यार। लेकिन बाकी लोग मतलब कहाँ चले गए आज समझ नहीं आ रहा है। आप लोगों के लिए तो सारे यहाँ पे जो मैराथन है वो रखा गया यार ढाई तीन घंटे का, कल ही मैंने बताया था आपको। अच्छा सुबह से नॉन टेक का सेशन ले रहे हैं तो थक गए हो गए, देखिए थकी मत, सिर्फ दो दिन की बात और है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो आपकी जो सेंसिटिविटी होती है हमारी पीएमएमसी की सेंसिटिविटी, तो यहाँ पे सेंसिटिविटी का एक्सप्रेशन क्या होता है हमारा, सो सेंसिटिविटी एस वी है ना, तो तो सेंसिटिविटी जो है it is given by one upon I F S D, और I F S D क्या होता है हमारा, full scale deflection current, nothing but इसी को क्या बोला जाता है, मीटर करंट है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेंसिटिविटी हमारा क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आपका, है ना। तो अब सेंसिटिविटी अगर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो यहाँ पे देखिए जो मीटर एक्स है हमारा, एक्स एम कितना दे रखा है आपको यहाँ पे, तो एक्स एम is your कितना हो जाएगा आपका one upon forty milli ampere, और यहाँ पे आपका दूसरा कौन सा एक्स वाई है ना, तो एक्स वाई मीटर है, इसके कितना हो जाएगा one upon fifty milli ampere. तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्या दिख रहा है कि जो मीटर एक्स है हमारा, मीटर क्या होगा आपका, meter X is more sensitive than the meter Y, ठीक है। और यहाँ पे अगर सेंसिटिविटी का यूनिट निकाला जाए तो यहाँ पे यूनिट क्या आ जाएगा इसका, ओम पर वोल्ट यूनिट आ जाएगा, है ना। अब देखिए यहाँ पे सेंसिटिविटी जनरली इंस्ट्रूमेंट की कैसी होनी चाहिए, सेंसिटिविटी जनरली इंस्ट्रूमेंट की हाई होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो डिजायर्ड वैल्यू होती है सेंसिटिविटी कितनी होनी चाहिए आपकी, सेंसिटिविटी शुड बी हाई। अब यहाँ पे देखिए सेंसिटिविटी का यूनिट क्या है आपका, ओम पर वोल्ट। इसका मतलब यहाँ पे जो ओमिक वैल्यू है ये क्या होनी चाहिए, हाई होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए ना। तो आपकी अगर हाई सेंसिटिविटी तो यहाँ पे ओमिक वैल्यू हाई होना चाहिए आपका, ऑफ यहाँ पे इसका वाइस वर्सा। सेंसिटिविटी अगर हाई होने के लिए मीटर करंट क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिएगा अगर आपने गलती से क्या किया, यहाँ पे जो हमारे वोल्ट मीटर को आपने हाई रेंज की वोल्ट मीटर को आपने कहाँ पे यूज़ किया, लो रेजिस्टेंस मीटर पे आपने यूज़ किया है ना, लो रेजिस्टेंस मीटर पे। तो यहाँ पे क्या होगा, कुछ ना कुछ जो आपका करंट है आपका वोल्ट मीटर के थ्रू होके क्या करेगा, लीक कर जाएगा ना, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या आता है, एक एरर आता है और उस एरर को क्या बोला जाता है my dear friend, loading effect, है ना। तो क्या आता है हमारा, इसको ही क्या बोला जाता है, लोडिंग इफेक्ट। और loading effect caused by the low resistance. तो लोडिंग इफेक्ट को एलिमिनेट करने के लिए यहाँ पर रेजिस्टेंस कैसा होना चाहिए, it should be high ohmic value. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। <clears throat> कोई बात नहीं है ना, कोई बात नहीं। आप वैभव, यहाँ पे देखिए गलतियाँ तो होती रहती हैं आप लोगों से, लेकिन यहाँ पे गलतियों को क्या करना है, स्वीकार करना और उनसे सीखना है ना। तो गलत होने का ये मतलब नहीं है कि हम डीमोटिवेट हो जाएं, कोई बात नहीं, इट्स ओके। चलो आगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताओ। Ballistic galvanometer constant equal to 1 microcoulomb per degree gives a throw, यहाँ पे कितना दे रखा है डिफ्लेक्शन आपको, ये 22.5 दे रखा है ना। When the capacitor discharge through a meter if a battery volt, कितना दे रखा है 15 वोल्ट। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि जो हमारी कैपेसिटेंस की वैल्यू है मेजर्ड वो कितनी होगी। चलिए बताइए फटाफट से, इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट का क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा। बिट फास्ट, गर्दा उड़ा दो एवरीवन, क्या होगा राइट आंसर फटाफट से बताइए। चलो तो यहाँ पे देखो जो हमारे इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप, सॉरी जो uh, आपके जो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट है, तो यहाँ पे देखिए जनरली इसका जो कंट्रोलिंग है आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि चार्ज। तो यहाँ पे जो Q है, Q का वैल्यू क्या होता है, Q is equal to क्या होता है हमारा K theta. And in case of parallel plate capacitor आपका जो Q है, Q is equal to क्या होता है हमारा CV होता है ना। तो यहाँ पे जस्ट आपको क्या करना है, दोनों को इक्वेट कर दीजिएगा यहाँ पे, तो CV is equal to क्या हो जाएगा हमारा K थीटा हो जाएगा। कैपेसिटेंस यहाँ पे आपको मेजर करना है, वोल्टेज कितना दे रखा है 15, और यहाँ पे के के हमारा स्प्रिंग कांस्टेंट है ना, जो कि आपको कितना दे रखा है यहाँ पे 1 माइक्रो कूलम। तो कितना हो जाएगा हमारा यहाँ पे वन इंटू ये कितना दे रखा है आपको 22.5 दे रखा है। बस यहाँ पे इसको सॉल्व कर लीजिए सी। तो यहाँ पे जो कितना वैल्यू आ रहा होगा, आई थिंक ऑप्शन ए आ रहा होगा, है ना, ऑप्शन ए आ रहा है क्या, ऑप्शन ए आ रहा है या फिर डी आ रहा है, एक बार कैलकुलेट कर लीजिएगा यहाँ से। बस इसको इतना याद रखना कि सी वी इजकल टू क्या कर देना, के थीटा कर देना, आंसर निकल के आ जाएगा।
क्या हो गया? Okay, which of the following type instrument does no, uh, does suffer from error due to magnetic hysteresis? ऐसा कौन सा हिस्टर यहाँ पे हमारा इंस्ट्रूमेंट है जिसमें कि आपको हिस्टेरिसिस लॉसेस देखने को मिलते हैं, यानी कि पीएच। पीएच क्या होता है हमारा? के एफ बी एम की power X, that is the hysteresis losses, है ना। बताइए क्या होगा यहाँ पे? तो एक्स क्या होता है यहाँ पे? स्ट्रेन मीन्स कोफिशिएंट, जिसकी वैल्यू मटेरियल के ऊपर डिपेंड करती है, जनरली 1.5 से 2.5 के बीच में होती है। अब देखिए यहाँ पे हिस्टेरिसिस एरर की बात की जाए, है ना, तो यहाँ पे देखिए जनरली होता क्या है, जो मूविंग आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट होते हैं इसमें यहाँ पे एक आयरन वेन होता है जिसे आप आयरन कोर बोल सकते हैं, लाइक दिस, है ना। और यहाँ पे आपके दो, एक फिक्स आयरन और दूसरा मूविंग आयरन लगा रहता है इस तरीके से। एक थोड़ा सा यहाँ पे रफ डायग्राम बना रहा है ना, लाइक दिस, है ना, कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगे रहते हैं, नॉर्थ साउथ साउथ नॉर्थ, है ना, इस तरीके का हमारा आयरन वेन होता है, लगा रहता है। और यहाँ पे क्या रहता है, आपका जो पॉइंटर है ये हमारा अटैच रहता है। अब यहाँ पे देखिए जो मूविंग कॉइल है हमारा, मूविंग कॉइल में जैसे ही करंट फ्लो होगा यहाँ पे, तो आपका यहाँ पे टॉर्क डेवलप्ड होगा, है ना। तो अब यहाँ पे देखिए टॉर्क जब यहाँ पे डेवलप्ड होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए आपका ये जो आयरन कोर है ना, आयरन कोर में यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो आपके हिस्टेरिसिस लॉसेस हैं ये आपके होने लगते हैं। क्यों? जस्ट बिकॉज ऑफ यहाँ पे इसका जो आयरन कोर है, यहाँ पे बी एच कर्व आपको देखने को जो मिलेगा वो कैसा देखने को मिलेगा, नॉन लीनियर बी एच कर्व आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो अब आपको पता है कि जो बी एच कर्व का एरिया होता है नथिंग बट किसको रिप्रेजेंट करता है, लॉसेस को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन तो क्या हो गया हमारा सी। तो हाउ एवर इसको याद रखना कि यहाँ पे जो हिस्टेरिसिस लॉसेस है इसको मिनिमाइज करने के लिए यहाँ पे क्या होना चाहिए, इसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो कैसा होना चाहिए, स्मॉल क्रॉस सेक्शन एरिया जो हम कोर का रखते हैं, सो that यहाँ पे आपका जो बी एच कर्व है इसके अंडर जो एरिया कैसा मिलेगा कम, तो यहाँ पे जो लॉसेस हैं वो भी दोस्तों कैसे मिलेंगे आपको, कम से कम देखने को मिलेंगे। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, during the measurement of low resistance using a potentiometer the following reading were obtained, voltage drop across unknown resistance. इसका आगे का क्वेश्चन आई थिंक मिस है ना, तो यहाँ पे let me check, voltage drop across the, आगे का रीडिंग कहाँ है इसका, है ना। तो देखिए यहाँ पे आई थिंक जो एग्जाम क्वेश्चन जो है आगे स्किप हो गया है, तो यहाँ पे डेटा सफिशिएंट नहीं है ना, डेटा नॉट सफिशिएंट। हाउएवर चलिए यहाँ पे देखिए तो पोटेंशियोमीटर को यहाँ पे समझ लेते हैं एक बार कि जो पोटेंशियोमीटर वो किस तरीके से काम करता है। देखिए यहाँ पे पोटेंशियोमीटर हमारा जनरली किसके यूज़ किया जाता है, आपका मेजरमेंट ऑफ लो रेजिस्टेंस। हमारा जो लो रेजिस्टेंस है, लो रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए यहाँ पे पोटेंशियोमीटर यूज़ किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे किस तरीके से काम करता है पोटेंशियोमीटर। तो पोटेंशियोमीटर में जनरली हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, एक जो वी आई बॉक्स है, वोल्टामीटर बॉक्स, इसको यूज़ करते हैं। पेन चेंज हो जाए यहाँ से, कलर खुल जाए सिम सिम, ओके लाइक दिस, है ना। इस तरीके से यहाँ पे हम क्या करते हैं।
और यहाँ पे देखिए हम क्या करते हैं टेस्टिंग के लिए यहाँ पे क्या लगाते हैं, एक अननोन रेजिस्टेंस आर लगाते हैं। तो आर क्या हमारा यहाँ पे टेस्टिंग रेजिस्टेंस या फिर अननोन रेजिस्टेंस, ठीक है। और यहाँ पे इसके साथ में सीरीज में क्या कनेक्ट कर देंगे, एक जो स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस एस है इसको कनेक्ट करते हैं। तो एस क्या है हमारा यहाँ पे स्टैंडर्ड नोन रेजिस्टेंस, ओके। और यहाँ पे देखिए हम पोटेंशियोमीटर बॉक्स यूज़ करते हैं। यहाँ पे जो हमारा पोटेंशियोमीटर बॉक्स है पीटी बॉक्स, ठीक है, पोटेंशियोमीटर बॉक्स यूज़ करते हैं। और यहाँ पे इसके स्विच होते हैं हमारे, सो let it be ये क्या है आपका वन वन डैश है ना। तो अब देखिए अब हम यहाँ पे करते क्या है, एक बार यहाँ पे जो पोटेंशियोमीटर है, पोटेंशियोमीटर का जो स्विच है वो कहाँ पे कनेक्ट करेंगे, अक्रॉस द रेजिस्टेंस आर, और एक बार कहाँ पे करेंगे unknown sorry known resistance S. तो हमारा आर क्या है यहाँ पे, अननोन रेजिस्टेंस या फिर टेस्ट रेजिस्टेंस है ना, अननोन रेजिस्टेंस। और यहाँ पे जो एस है, एस के हमारा स्टैंडर्ड नोन रेजिस्टेंस। जैसे कंपैरिजन करके आपको क्या निकालना है, यहाँ पे जो हमारा टेस्टिंग रेजिस्टेंस आर है इसकी वैल्यू निकालना है। अब आप एक काम कीजिए, यहाँ पे जो स्विच है हमारा, स्विच को कहाँ पे कनेक्ट कीजिएगा, इसका कुछ नाम दे दो ए बी, और ये किसका नाम दे दिया मैंने यहाँ पे एक्स वाई है ना। तो यहाँ पे जो हमारा स्विच है कहाँ पे कनेक्ट कीजिए, ए बी पे कनेक्ट कर दो, है ना। When switch at A B, जो हमारा स्विच है कहाँ होगा, स्विच एट ए बी। तो जब ए बी पे यहाँ पे स्विच होगा तो इसके अक्रॉस जो आपको ड्रॉप मिलेगा अननोन रेजिस्टेंस के अक्रॉस, ये क्या मिलेगा आपको, देखिए यहाँ पे, तो let it be current यहाँ पे आपका फ्लो हो रहा है, और in this case current I one मान लो, और यहाँ पे जो वोल्टेज ड्रॉप है इसको क्या मान लो, यहाँ पे वी आर मान लो। तो यहाँ पे जो वी आर की वैल्यू है, वी आर की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, let it be I one into R है ना। तो यहाँ पे I one का वैल्यू हमारा कितना आ जाएगा, वी आर अपॉन आर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे सेकंड केस में आप क्या कीजिए, यहाँ पे अननोन रेजिस्टेंस को कहाँ पे, सॉरी ये जो बॉक्स है इसको कहाँ करेंगे, एक्स वाई टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिएगा। So switch at X Y है ना, एक्स वाई पे स्विच आ गया। तो यहाँ पे let it be इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या मान लो वी एस है ना। तो यहाँ पे अब अपना अगला एक्सप्रेशन क्या आ जाएगा यहाँ पे, तो let it be in this case value I two मान लो, तो आई टू जो ड्रॉ uh, यहाँ पे वी एस क्या होगा हमारा, S into I two drop हो जाएगा, तो आई टू का वैल्यू कितना होगा हमारा, वी एस अपॉन एस। अब क्योंकि हमारा जो सर्किट है वो कैसा है आपका सीरीज सर्किट है, तो जस्ट अज्यूम कि I one I one और आई टू हमारा क्या है, इक्वल है। I one और आई टू आप क्या मान लीजिए यहाँ पे इक्वल मान लीजिए, है ना। तो I one और आई टू इक्वल मान लीजिए, और यहाँ पे जो आपकी इक्वेशन वन और टू है इसको क्या कीजिए यहाँ पे कंपेयर कीजिएगा। कंपेयर करेंगे तो यहाँ से किसका वैल्यू निकालना है अपने को, आर का वैल्यू निकालना है ना। तो यहाँ पे देखिए इस साइड लिख देता हूँ, जगह कम बचा है। तो V R upon R equal to कितना हो गया हमारा, वी एस अपॉन एस। निकालना क्या है, आर है ना। तो आर का वैल्यू कितना आ गया यहाँ से हमारा, V S upon V R into S. बस इस चीज़ को याद रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन जो हमारा आता भी है। ओके, बढ़िया, मज़ा आया, बहुत सही, मज़े कीजिए।
अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए यहाँ पे कि when a multiplier is added to a extinguish volt meter, existing volt meter for extending its range. अच्छा यहाँ पे देखिए इट्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग, तो यहाँ पे इसकी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग है वो हमारी क्या होगी बताओ। बहुत मज़े कर रहे हो यहाँ पे स्वाति एंड पयास, नीरज, श्वेता, क्या बात है। आज का पीडीएफ ज़रूर यार पंकज, अब मैं क्या बोलूँ है ना, ऐसा नहीं कि मैंने यार जानबूझ के पीडीएफ नहीं दिया, ऐसा नहीं, ऐसा क्यों सोचते हो आप लोग यार कि मतलब पीडी नहीं, पीडीएफ नहीं दे रहा हूँ। पीडीएफ आपको देने की पूरी पूरी कोशिश की जा रही, कुछ इश्यू ज़रूर हो गया होगा मेरे दोस्त, इसलिए नहीं दे पाया। चलो लाइक और शेयर करना मत भूलो, और इस तरीके से आंसर भी देते रहो यहाँ पे, ठीक है, फन करते रहो लेकिन आंसर भी देते रहो। हम्म चलो देखो यहाँ पे तो क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है ना, क्वेश्चन काफ़ी सही है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे किस तरीके से हम यहाँ पे इसका आंसर निकालेंगे। तो यहाँ पे किसकी बात की जा रही है, वोल्ट मीटर की। आर के मौज मेरा सेंटर ऑस्ट्रेलिया में। अच्छा वहाँ से काम करना, कंगारू के साथ एक फ़ोटो वो है ना वहाँ पे है ना कंगारू है ना, वो जो जीव होता है लंबा लंबा सा है ना, उसके साथ में एक फ़ोटो खिंचा ले आना और मुझे भी यहाँ पे भेज देना, और वहाँ से कुछ माल पानी भी ले आना तो मुझे भी बताना, ठीक है। और किसी का कहीं तो नहीं है, किसी का अमेरिका में है, किसी का लंदन में हो तो बताना यार, वहाँ पे है ना। सिंगापुर इंगापुर हो तो यार वहाँ से जैकेट वैकेट सुना है बहुत अच्छी मिलती है, वो ले आना। मेरा भाई बता रहा था इंडियन नेवी में है ना, तो उसका शिप गया होगा सिंगापुर, तो बता रहा कि वहाँ पे कपड़े काफ़ी अच्छे मिलते हैं। अगर आप में से कोई जाओ तो बताना। और अगर इलॉन मस्क से कांटेक्ट हो तो यार मेरे लिए भी थोड़ा बात कर लेना ना, आप लोगों के जो कांटेक्ट है फिर तो काफ़ी आगे हो जाएंगे। नहीं पाकिस्तान जाने की ज़रूरत नहीं है, पता चली कि आप वहाँ पे एग्ज़ाम दे के गए और वहाँ पे कुछ अलग ही हो गया है ना, तो लाहौर our centre लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। चलो अब देखो यहाँ पे तो मल्टीप्लायर रेजिस्टेंस है ना ऐड किया जा रहा है, एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस यहाँ पे ऐड किया जा रहा है। तो यहाँ पे जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग यानी कि जो डैम्पिंग होगी वोल्ट मीटर की वो क्या होगी, तो यहाँ पे देखिए कंसीडर आरएलसी सर्किट, यहाँ पे आरएलसी सर्किट कंसीडर कर लीजिएगा, आरएलसी सर्किट है ना। और ये जो आरएलसी सर्किट है यहाँ पे लाप्लास लगा दो, आर हो जाएगा और इसका क्या हो जाएगा एलएस, और इसका क्या हो जाएगा वन अपॉन सी एस है ना। तो उसके बाद यहाँ पे क्या निकालो, इसका रेशियो निकालो ट्रांसफर फंक्शन। और यहाँ पे जो सेकंड ऑर्डर इक्वेशन होता है हमारा कौन सा, second order equation, S square plus two zeta omega N S plus omega N square is equal to zero, ये होता है हमारा, है ना। और यहाँ से कंपेयर करके आप किसकी वैल्यू निकालिए, जीटा का वैल्यू निकालिए। तो जीटा का वैल्यू जो यहाँ से कितना आ जाएगा आपका R by two square root of C upon L. I think मैंने आपको एक बार भी ये बताया है।
अब आप मुझसे इमीडिएटली पूछेंगे कि सर ठीक है, ये तो बात ठीक है, आपने पैरेलल क्यों नहीं लिया, पैरेलल भी तो ले सकते थे यहाँ पे। अरे दादा यहाँ पे हमारा जो वोल्ट मीटर है, वोल्ट मीटर में रेजिस्टेंस कहाँ पे जाता है, ऑलवेज सीरीज में कनेक्ट होता है ना रेजिस्टेंस हमारा है ना, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या कंसीडर किया है, सीरीज आरएलसी सर्किट कंसीडर किया। अब देखो यहाँ पे जो डैम्पिंग है हमारी, डैम्पिंग आपका आर के क्या आ रहा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है ना। तो अगर यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो इसकी जो डैम्पिंग है, डैम्पिंग विल ऑल्सो इंक्रीज। तो क्या हो जाएगा, option B is the right option. बहुत सही है ना, मज़ा आ गया यहाँ पे, आप लोगों ने कसम से गर्दा उड़ा दिया है ना। तो दिल्ली में जिसका भी SSC JE का सेंटर है बताना, सब लोगों को वहाँ पे सेंटर पे पार्टी दी जाएगी। ओके चलो अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पे क्या होगा right option. Two parallel conductor carrying current in opposite direction will exert on each other. देखो यार, मतलब कक्षा बारह का क्वेश्चन है ना, कक्षा बारह का क्वेश्चन है कि नहीं यहाँ पे, है ना, कक्षा बारह का। तो यहाँ पे है ना बहुत पढ़ा होगा ये, और अभी तक देखो पढ़ रहा है, कोई गलत तो नहीं बताएगा यहाँ पे। अगर किसी ने भी गलत बताया तो बिल्कुल ठीक नहीं होगा तुम्हारी सेहत के लिए बाबू। हाँ चलो यहाँ पे तो आप सभी इस समय एसएससी के बाबू सोना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको दोनों चीज़ दिखाने की कोशिश करता हूँ। So they are the current carrying conductor, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तो हमारे जब करंट कैरिंग कंडक्टर यहाँ पे देखिए सेम डायरेक्शन में यहाँ पे करंट कैरी कर रहे हैं, तो यहाँ पे कौन सा लग रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन देखने को मिला। आप देख सकते हैं ना फील्ड जो हमारी बन रही है, सर्कुलर फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड लिया है। और यहाँ पे देखिए when two conductor carrying a current in the opposite direction है ना, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो फोर्स लग रहा है वो कौन सा फोर्स लग रहा है। यहाँ पे जो रिपल्सिव फोर्स है यहाँ पे देखने को मिल रहा है, और जो मैग्नेटिक फील्ड है ये भी कैसा है, सर्कुलर मैग्नेटिक फील्ड देखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, करंट इन अपोजिट डायरेक्शन है ना, अपोजिट डायरेक्शन में करंट कैरी कर रहे हैं तो कौन सा फोर्स लगेगा यहाँ पे, जो हमारा रिपल्सिव फोर्स है वो देखने के लिए मिलेगा। An indicating instrument the spring is mainly use to, जो हमारे इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट है वहाँ पे जो स्प्रिंग है मेनली किसके लिए यूज़ किया जाता है। प्रीवियस क्वेश्चन में एक्सप्रेशन क्या होगा हमारा, जस्ट वेट, हमारी करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी वी आर अपॉन आर, और ये क्या हो जाएगा हमारा वी एस अपॉन एस है ना। तो आर की वैल्यू तो निकालनी हमें यहाँ से, तो कितना आ जाएगा V R into S is equal to V S into R है ना। ओके, यहाँ पे करेक्ट कर लेना पिछले वाले एक्सप्रेशन को, क्या हो जाएगा V S upon V R upon V S, और ये कितना हो गया एस है ना, करेक्ट इट। ओके ठीक है, सही बताया। और एक मिनट रुक जाओ फटाफट से करेक्ट इट, हाँ यहाँ पे करेक्ट करो फटाफट से इसको। धन्यवाद धर्मराज आपका। सो, यहाँ पे आर का वैल्यू निकाला है ना, सो आर विल बी क्या हो गया हमारा, तो आर is equal to कितना हो गया हमारा V R upon V S into S है ना, ये कर लीजिए ठीक है, और उसको सही कर लीजिएगा एक बार सभी लोग।
प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया भारी, ओके। चलिए, तो यहाँ पे देखिए हमारा इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट है ना, तो इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट में देखिए हमारा जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग का मेनली काम क्या होता है। तो इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट का मतलब होता है कि यहाँ पे हमारा जो आपको आउटपुट मिलेगा वो किससे मिलेगा, डिफ्लेक्शन है ना। तो ये हमारा क्या है, स्प्रिंग, और ये क्या है हमारा पॉइंटर। अब यहाँ पे जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग के आपको पता है क्या क्या काम होते हैं ना, तो it also provide the controlling torque, जो कि यहाँ पे जो पॉइंटर का मूवमेंटम है इसको कंट्रोल करता है ना। और जो स्प्रिंग है किसकी मिलके बनी होती है आपकी, फॉस्फोरस ब्रॉन्ज। इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन बता रहा हूँ, स्प्रिंग किसका मिलके बना होता है, it is made of the phosphorus bronze. क्यों? To reduce the heating effect, यानी कि जो हमारा स्प्रिंग है इसमें हीटिंग इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए किसका बना होता है, फॉस्फोरस ब्रॉन्ज का मिलके बना होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो पॉइंटर है हमारा, अब पॉइंटर क्योंकि मोमेंटम कर रहा है ना, मोमेंटम कर रहा है पॉइंटर हमारा, तो यहाँ पे जितना लाइट वेट होगा मोमेंटम उतना ही अच्छा मिलेगा, तो इसीलिए हमारा पॉइंटर किसका मिलके बना होता है, एल्यूमिनियम का मिलके बना होता है, ठीक है। तो अब यहाँ से बेसिकली हमारा ये क्या करता है कि जो हमारा जो मोमेंटम है इसको कंट्रोल करता है, so control the pointer momentum, okay. और यहाँ पे जो कंट्रोलिंग टॉर्क है it is provided by the spring. तो सारे पॉइंट आई थिंक मैंने बता दिए आपको किसका मिलके बना होता है स्प्रिंग, जनरली फास्फोरस ब्रॉन्ज का मिलके बना होता है, ओके। चलो, इन डीपी इन डीप, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद Payas, thank you so much from the bottom of my heart. आगे चलते हैं यहाँ पे, और अगला हमारा क्वेश्चन है, if uh, 110 volt 50 hertz is applied across PMMC voltmeter of full scale range, है ना, and internal resistance, the reading of the voltmeter will be। एक नंबर का कितना बुड़बक है ना, एकदम देखिए बुड़बक है कि नहीं, इतना सारा कुछ यहाँ पे लिख दिया और यहाँ पे क्या लिखा, फ्रिक्वेंसी लिख दिया ना, हर्ज लिख दिया। अब हमें पता है कि जो पीएमएमसी है किसको रीड करेगा, PMMC read only DC value, only DC को रीड करेगा, है ना। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर विल बी जीरो। इतना लंबा चौड़ा क्वेश्चन लिख दिया है ना, चलो बहुत सही। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या होगा। बिल्कुल यार, है ना, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर अगर इलेक्ट्रिकल वाले ना होते तो दुनिया में क्या होता, अंधेरा कायम, है ना, चारों तरफ जो अंधेरे के <laughs> नुमाइंदे हैं वो घूम रहे होते ना। तो बेसिकली यू आर द शक्तिमान, जितने भी इलेक्ट्रिकल वाले हैं वो क्या है यहाँ पे शक्तिमान है ना, क्योंकि उन्होंने क्या किया है, अंधेरे का खात्मा किया है, तो यू आर द शक्तिमान। बहुत सही, शानदार, जानदार, एकदम सही है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ। To maximise the driving torque.
ये भाई किसका कमेंट है यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। सर शक्तिमान को गीता चाहिए, बताऊँ तो मैं अभी गीता चाहिए ना, अगर गीता चाहिए तो उसके लिए क्या बनना पड़ेगा, SSC JE निकालो, SSC JE मिलाओ निकालो, फिर गीता है ना, जो भी चाहिए है ना सब आपको मिल जाएगा। तो पहले SSC JE निकालो, फिर उसके बाद में आगे की प्रोसेस कंप्लीट करना। अब देखो यहाँ पे to maximise the driving torque induction type instrument produced by the shunt coil and series coil, है ना। तो जितने भी हमारे इंडक्शन टाइप के इंस्ट्रूमेंट होते हैं हमारे, तो इंडक्शन टाइप के इंस्ट्रूमेंट में जो हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है, as I explain you earlier, जो हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है वो क्या होता है, साइन थीटा के प्रोपोर्शनल होता है ना। अब यहाँ पे देखो जो हमारा टीडी है, टीडी आपको कितना चाहिए, मैक्सिमम चाहिए। मैक्सिमम के लिए यहाँ पे थीटा कितना होना चाहिए, it should be 90 degree होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए ना। साइन थीटा का मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा, वन होगा, और साइन 90 कितना होता है हमारा, वन होता है ना। तो यहाँ पे हमारा थीटा कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। ऑल्सो यहाँ पे जो थीटा का 90 डिग्री रखो तो एवरेज पावर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाता है। तो अब देखिए 90 डिग्री का मतलब होता है कि यहाँ पे जो हमारा प्रेशर कॉइल और यहाँ पे जो करंट कॉइल है दोनों के बीच का डिफरेंस कितना होना चाहिए, थीटा will be 90। तो 90 मतलब नथिंग बट एक दूसरे के क्या होंगे आपके क्वाड्रेचर में होंगे। तो क्या हो जाएगा, in quadrature with the each other. 90 degree का मतलब होता है क्वाड्रेचर, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाइए यहाँ पे, to minimise the error due to the lead and contact resistance, low resistance used in the electric measurement work is provided with the. तो देखो यहाँ पे किसकी बात की जा रही है बंधु, यहाँ पे लो रेजिस्टेंस की बात की जा रही है। अब जो लो रेजिस्टेंस होता है हमारा, लो रेजिस्टेंस का अगर मैं क्लासिफिकेशन यहाँ पे करूँ तो यहाँ पे कितना क्लासिफिकेशन होगा देखिए लो रेजिस्टेंस का। तो जनरली रेजिस्टेंस की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू वन ओम है ना। तो इस तरीके के जो हमारे रेजिस्टेंस होते हैं इसको किसमें क्लासीफाइड किया जाता है बंधु, आपका लो रेजिस्टेंस में क्लासीफाइड किया जाता है ना। सी अब यहाँ पे देखिए लो रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए सो जो सबसे जो बेस्ट मेथड है वो क्या होता है हमारा केल्विन डबल ब्रिज। हाउएवर यहाँ पे सारे मेथड देखिए कौन सा कौन सा होता है हमारा, एक तो होता है हमारा वी आई मेथड है ना, वी आई मेथड होता है, तीनों नाम भी याद रखना है अपने को, है ना। वी आई मेथड के बाद में कौन सा होता है हमारा केल्विन डबल ब्रिज मेथड होता है, केल्विन डबल ब्रिज। और कौन सा कौन सा होता है हमारा बताओ, और पोटेंशियोमीटर जो कि अभी अभी मैंने आपको बताया था। तो ये हमारे तीन मेथड होते हैं किसके लिए, मेजरमेंट ऑफ लो रेजिस्टेंस के लिए, जिसमें कि सबसे जो बेस्ट मेथड होता है हमारा कौन सा होता है हमारा, so this is your best method, Kelvin double bridge हमारा बेस्ट मेथड होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए जैसे आपका कोई भी कॉन्टैक्ट है ना, ये कॉन्टैक्ट है, और यहाँ पे मान लीजिए कोई भी क्या है, ये हमारा जैसे प्लग है आपका, है ना, तो ये हमारा प्लग है यहाँ पे, ये हमारा प्लग है ना, तो इसका भी कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा कि नहीं होगा। हाउएवर बहुत ही स्मॉल रेजिस्टेंस होगा, लेकिन यार ऑलरेडी यहाँ पे जो लो रेजिस्टेंस की वैल्यू है, इसका कितना वैल्यू है आपका, less than और इक्वल टू वन ओम। अब देखिए मतलब ये वही बात हो गई, जो पहले से मरा हुआ है उसको आप जाके और दे दे तमाच लगे पड़े हैं ना, तो ये तो गलत बात है ना जनरली। लेकिन होता तो ऐसे ही ना कि अगर इस किसी का घर टूटा हुआ है तो लोग क्या करते हैं, चलो दो ईंटें उठा के ले चलो, है ना, क्या फ़र्क पड़ता है, करना नहीं चाहिए ऐसा। तो यहाँ पे देखिए, लेकिन you are the electrical engineer है ना, आपको तो हर एक छोटी से छोटी जो गलती है उसका ध्यान रखना है, क्योंकि आपके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं होता है, क्योंकि अगर करंट लगा तो सीधा क्या हो जाएगा, टाटा बाबा, है ना। तो इसलिए यहाँ पे अपने को क्या करना है कि ये जो एरर है यहाँ पे कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस वायर है ना, स्लाइड वायर रेजिस्टेंस, इसको एलिमिनेट करने के लिए हम क्या करते हैं, आपका जो व्हीट स्टोन ब्रिज है ना, बेसिकली जो कैल्विन डबल ब्रिज है ये क्या है आपका modification of Wheatstone bridge, modification of Wheatstone bridge. जो हमारा व्हीट स्टोन ब्रिज है, व्हीट स्टोन ब्रिज का क्या है आपका ये मॉडिफिकेशन है। बस यहाँ पे अंतर क्या आता है, व्हीट स्टोन ब्रिज में हम एक आर्म यूज़ करते हैं ना, आउटर आर्म ये वाला, और लेकिन यहाँ पे हम कितने आर्म यूज़ करते हैं, दो आर्म यूज़ करते हैं। तो इसका जो कैल्विन डबल ब्रिज नाम है ये क्यों पड़ा नामकरण, क्योंकि यहाँ पे टू हमारे जो रेशियो आर्म है वो यूज़ किए जाते हैं। एक इनर रेशियो आर्म कैसा हो जाएगा पी क्यू, और इस अपर रेशियो आर्म कैसा हो जाएगा पी एंड क्यू हो जाएगा। तो यहाँ पे याद रखना कितने रेशियो आर्म होते हैं, टू रेशियो आर्म। तो this is the reason behind to named it Kelvin double bridge. तो अब यहाँ पे देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो स्मॉल रेजिस्टेंस आर है इसको क्या कर लेते हैं, यहाँ पे कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है, सो that यहाँ पे आपका क्या होता है, जो आपका एरर आ रहा होता है इसकी वजह से ये एलिमिनेट हो जाता है। तो अब यहाँ पे हमारा जो इफेक्ट होता है कॉन्टैक्ट और लीड रेजिस्टेंस, इसको एलिमिनेट करने के लिए यहाँ पे देखो बाबू क्या होना चाहिए, यहाँ पे पी एंड क्यू, आपका जो अपर रेशियो आर्म है, upper ratio arm P upon Q ये किसके इक्वल होना चाहिए, स्मॉल रेशियो आर्म क्यू के इक्वल होना चाहिए। तब यहाँ से क्या होगा, आपका ये जो एलिमिनेशन है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ पे आपकी जो एरर है वो हट जाएगी। अच्छा, दूसरा यहाँ पे एक चीज़ याद देखिए, ये आपका यहाँ पे क्या लगा है, बैटरी लगा है। बैटरी पर हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, एक क्रॉस ओवर स्विच यूज़ करते हैं ना, एक क्रॉस ओवर स्विच होता है एम, इसको यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो पॉइंट है ना, यहाँ पे आपको थर्मो ईएमएफ इफेक्ट देखने को मिलता है, थर्मो इलेक्ट्रिक ईएमएफ इफेक्ट है ना, यानी कि थर्मल इफेक्ट है ना। तो यहाँ पे थर्मो ईएमएफ इफेक्ट को एलिमिनेट करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, एक क्रॉस स्विच यूज़ करते हैं जो कि बैटरी की पोलैरिटी को क्या करता है, रिवर्स कर देता है, ठीक है। चल बहुत सही, देखो आपका कमेंट हाइड हो गया है ना। सर आपका बाबू सोना कौन है? अबे पगले तुम सब मेरे बाबू सोना हो, है ना। ना बाबू सोना का ये अर्थ नहीं है कि जहाँ पे आप समझ रहे हो, है ना, क्योंकि तुम सब इक्वली मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो and we love you all, तो तुम सबके सब मेरे लिए बाबू सोना हो। अब खुश?
बस मेरे ऊपर पीएचडी करने का बड़ा आप लोगों को मतलब शौक रहता है, पढ़ाई पे ध्यान नहीं देते हो, बस इधर उधर की बातें करवा लो बिल्कुल। चलो यहाँ पे आगे चलते हैं और अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, the average value of voltage आपको ये दे रखा है ना, ये आपको सिग्नल दे रखा है और यहाँ से क्या पूछा है, एवरेज वैल्यू है जो आपकी वोल्टेज की वो पूछी गई। चलो बताओ फटाफट से क्या होगा, फटाफट से बताइए, बिट फास्ट सभी लोग यहाँ पे गर्दा उड़ाएंगे। तो यहाँ पे देखिएगा बहुत ही एकदम लल्लू सा क्वेश्चन है ना, यहाँ पे एकदम इतना लल्लू क्वेश्चन है ना जिसकी कोई हद नहीं है, लेकिन आप लोगों ने यहाँ पे बढ़िया आंसर बताया सभी लोगों ने और आंसर जो है बिल्कुल सही बताया, क्योंकि यहाँ पे ये जो वैल्यू कौन सी वैल्यू हमारी है, it is your DC value, तो बस इसके आगे कुछ सोचना ही नहीं है हमें। आगे चलो, the SI unit of conductivity. अच्छा यहाँ पे हमारा जो एसआई यूनिट है कंडक्टिविटी का वो पूछा गया है। चलो बताओ फटाफट से क्या होगा। तो यहाँ पे शिवानी, अजय एंड वर्षा, सनवी, अक्षय, प्रकाश और सुनील, बबीता, सभी लोग बहुत अच्छे से आप लोग आंसर कर रहे हैं, नीरज और एंड ऑल सभी लोग अच्छे से आंसर बता रहे हो। यहाँ पे बिल्कुल अच्छा आंसर बता रहे हैं ना। अब देखो यहाँ पे किसकी बात की गई, यहाँ पे कंडक्टिविटी की बात की गई है। कंडक्टिविटी है ना, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, I think चालकता बोलते हैं ना, I think so है ना, मुझे याद नहीं रहा है क्या बोलते हैं। वैसे मेरा ट्वेल्थ तक हिंदी मीडियम ही रहा है। अच्छा इसके पीछे एक आपको थोड़ी सी स्टोरी बताता हूँ। वैसे मेरी जो ऑल इंडिया रैंक थी one twenty seven, one twenty six rank थी आपकी। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो मेरा कॉलेज है आपका, मेरा है ना एम आई टी एस ग्वालियर, इसमें मैं पढ़ा हूँ, सभी लोग जानते हैं, वेल नोन फेमस कॉलेज है। तो अब मैं यहाँ पे गया, पहला दिन था हमारा लेक्चर का, है ना, पहला दिन। और पहला दिन बड़ा ही एक्साइटिंग होता है, तो बाकायदा है ना मंदिर वंदिर जाके पूजा वूजा करके इसको कॉलेज में गए। अब वहाँ पे पहला लेक्चर था केमिस्ट्री का। अब वैसे यार पहले से थोड़ा सा डरा दिया था कि जो हिंदी मीडियम वाले होते हैं वो टिक नहीं पाएंगे, तो मैं थोड़ा सा डरा तो था ही है ना, कि फिर भी कि चलो ठीक है अपन टॉपर है यहाँ पे, मतलब इतनी अच्छी रैंक लेके आए कर लेंगे। तो अब पहला जो लेक्चर था वो यार केमिस्ट्री का लेक्चर था मेरा, और एक मैम थी, मैं उनका नाम भूल गया, वो केमिस्ट्री का लेक्चर लेने आई। जैसे आई उन्होंने, और मुझे दो चीज़ समझ में आया, good morning to all and I will take your chemistry. इसके अलावा बाय गॉड यार पूरे लेक्चर में उन्होंने क्या इंग्लिश बोली, मुझे एक शब्द पल्ले नहीं पड़ा। अब जो मेरा डर था ना वो आठवें आसमान पे पहुंच गया, एंड I decide कि यहाँ पे अब मुझे इंजीनियरिंग नहीं करना है, मेरे बस का बिल्कुल भी नहीं है, मैं आज ही क्विट करके यहाँ से कुछ बीएससी वगैरह देखूंगा और नहीं तो डिफेंस विफेंस में चला जाऊंगा कहीं से। उसके बाद फिर क्या होता है कि वहाँ पे दूसरे सर आए, उन्होंने प्योर हिंदी में बात की और उन्होंने तसल्ली बंधाई कि देखो यहाँ पे जो टॉपर भी होगा वो भी हिंदी मीडियम को ही लास्ट में निकलेगा, तो हिंदी मीडियम वाले अपने आप को डाउन टू अर्थ ना समझे।
कि मतलब ऐसा कि नहीं कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। उन्होंने पढ़ाया कुछ नहीं पहले लेक्चर में, सिर्फ हमें समझाया। तो फिर अंदर से जो था ना एक भरोसा, स्टे पॉजिटिव, वो कहते हैं कि बी मोटिवेटेड, तो वहाँ से जो पॉजिटिवनेस थी मुझे मिली, अदरवाइज मैं अपना एडमिशन ही कैंसिल करा लेता। अब मैम को भी पता था कि यहाँ पे बहुत सारे हिंदी मीडियम वाले बच्चे बैठे हैं कि नहीं, लेकिन हमें इंग्लिश आती है, हम तो बोल के ही रहेंगे इंग्लिश, है ना, ठीक है, अच्छा मतलब गर्दा उड़ा दिया उनने हमारा। तो अगर उन्हें इंग्लिश आती है ना थोड़ी बहुत भी, तो एकदम एक्सक्यूज़ मी हाय हेलो, है ना, और बॉयज़ जो हैं मतलब अलग ही रहते हैं। चलो एनीवे कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो यहाँ पे देखिए ऐसा जो आ, कमाल था वो मेरे साथ हुआ था। और अगर सोचो अगर इंजीनियरिंग उस दिन मतलब छोड़ दी होती तो आज आप लोगों को कौन पढ़ा रहा होता। और फिर हुआ भी यही कि जो फर्स्ट सेमेस्टर था, फर्स्ट सेमेस्टर में मैं मतलब जो रिज़ल्ट आया तो देखा कि टॉप फाइव में था। तो मतलब यहाँ पे क्या प्रूफ होता है कि कोई भी चीज़ हो तो उसे डरने का नहीं है ना, सारी चीज़ें हो जाती हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जबकि मैं प्योर हिंदी मीडियम से था और सब हिंदी मेरी सबसे अच्छी हुआ करती थी क्लास में। चलो देखो यहाँ पे लौट के आओ, कंडक्टिविटी है ना, तो देखो कंडक्टिविटी क्या होता है हमारा रो, और ये क्या होता है वन अपॉन आपका जो सॉरी कंडक्टिविटी सिग्मा क्या होता है वन अपॉन रो, यानी कि रजिस्टिविटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पे अगर मैं रो का वैल्यू निकालूं तो रो का वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा R into A upon L हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे इसका यूनिट क्या आ जाएगा हमारा ohm into metre square upon metre, तो ये कैंसिल आउट हो गया हमारा, क्या आ गया यहाँ से आपका ओम इंटू मीटर हो गया ना। अब देखिए ओम को क्या लिखा जा सकता है, मोह और मीटर है ना, तो क्या होगा हमारा मोह पर मीटर हो गया, sorry so what will be the unit. तो यहाँ पे हमारा जो ओम है, ओम को क्या लिखा जा सकता है मोह, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा मीटर पर मोह लिख सकते हैं ना। तो अब यहाँ से देख लीजिए हम इस तरीके से कोई भी यहाँ पे जो यूनिट आप निकाल सकते हैं, सो डोंट बी सॉरी मोह पर मीटर है ना। यहाँ से क्या आ जाएगा आपका, उल्टा लिख दिया, सो इसको इन्वर्स करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा ना, तो क्या आ गया यहाँ से आपका ये आंसर आ गया ना। यहाँ पे क्योंकि ये क्या है आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ऊपर ले जाओगे क्या आ जाएगा यहाँ से इन्वर्स आ जाएगा। तो इस तरीके से कोई भी यूनिट है जो आपसे पूछी जा सकती है ना। तो अगर यूनिट जैसे कभी भूल भी जाते हैं ना, तो जहाँ पे सिंपल एक्सप्रेशन रखो और वहाँ से उसकी जो यूनिट है वो निकाल लेना, ठीक है। चलो टूटी फूटी इंग्लिश, अरे टूटी फूटी है ना, कहते हैं ना कि तिनका तिनका जोड़ के घर बनता है, तो बोलो ना अगर टूटी फूटी भी आती है तो कोई दिक्कत है ना, बोलो कुछ भी। हैज़ बीन और हैड बीन है ना, दोनों में अंतर जो इंजीनियर्स होते हैं उनके लिए सेम होता है ना, कहीं भी हैज़ बीन लगा दो कहीं भी हैड बीन लगा दो, क्या फ़र्क पड़ता है, बोलो है ना। बोलने बोलने से क्या होता है आपका जो है सीखना आ जाता है। चलिए फटाफट से बताइए। हाँ इन्वर्स देख लिया मैंने, इन्वर्स।
तो अजय तुम्हारा मैं गर्दन उड़ा दूं, बोला कि गर्ल्स के साथ मैं रैगिंग तो नहीं की है ना। गर्ल्स की रैगिंग कभी बॉयज़ करते हुए देखे हैं क्या? उनके पास एक हथियार होता है, अगर उन्होंने रो दिया और रोते हुए कहाँ पहुँच गई, प्रिंसिपल या डायरेक्टर के पास, फिर तुम्हारा क्या होगा, है ना। ज़िंदगी में कभी किसी की रैगिंग नहीं ले पाओगे। चलो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। हाँ आज मैराथन है, बताया तो था मैंने, कल भी बताया था आपको। A piece of oil shaked paper has been inserted between the plate of parallel plate capacitor, then the potential difference between the plate will be। ये आपका थोड़ा सा ठीक क्वेश्चन है और यहाँ पे I thought जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फिजिक्स है वहाँ पे आपने इसको पढ़ा होगा। चलो बताओ फटाफट से चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा, फटाफट से यहाँ पे गर्दा उड़ाओ, कौन बताएगा सबसे पहले? एवरीवन फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन, बिट फास्ट, फटाफट से बताइए। <laughs> हाँ इसीलिए भाई मैं मतलब रैगिंग वैगिंग तो किसी की नहीं की, मेरी खुद की ज़रूर हुई थी। मतलब एक मैम थी, उन्होंने मेरी रैगिंग ज़रूर ली थी, मैंने तो कभी किसी की रैगिंग नहीं ली। तो फिर आगे से क्या होता था कि जब भी वो मुझे मैम दिखती थी तो मैं अपना रास्ता बदल लेता था और कहीं दूसरे रास्ते से जो था निकल जाता था, क्योंकि उन्हें मतलब ऐसा लगता था कि मेरे अलावा क्लास में कोई दिखता ही नहीं, जब देखो तब मुझे ही रैगिंग में यार टांग देती थी। चलो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, अगले क्वेश्चन का आंसर देखिए यहाँ पे। सो, ये रहा हमारा पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है ना। अब ये जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर सी की वैल्यू क्या होती है हमारी, epsilon naught epsilon R A upon D है ना। और यहाँ पे जो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ई कैपेसिटर पे ड्यू टू चार्ज, तो इलेक्ट्रिकल फील्ड ई क्या होता है हमारा, it is given by V upon D या फिर वी अपॉन एक्स ले सकते हैं, वेयर एक्स क्या हमारा distance between the parallel plate capacitor है ना। सो एक्स क्या हमारा डिस्टेंस। तो अब यहाँ पे देखिए ऑल्सो जो ई होता है हमारा, ई क्या होता है आपका, it is inversely proportional to one upon four pi epsilon naught epsilon R. तो यहाँ पे देखिए अब जो एप्सिलॉन आर है हमारा, ऑयल शेक्ड पेपर की वजह से एप्सिलॉन आर क्या होगा हमारा, ये बढ़ेगा हमारा। तो एप्सिलॉन आर अगर बढ़ेगा तो ई क्या होगा हमारा, कम होगा। अगर ई कम होगा तो वी भी क्या होगा हमारा, यहाँ से कम होगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option B is the right option. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। सही होगी तब सर, अच्छा बहुत मजे कर रहे हो तुम लोग, हाँ देख रहे हो विनोद है ना, सर पे ही भारी पड़ रहे हो तुम सब।
चलिए आगे क्वेश्चन बताइए यहाँ पे क्या होगा। देख रहे देख रहे विनोद, श्वेता कह रही कि सर लगता है सर आप लड़कियों से बहुत डरते हो। देख रहे विनोद, है ना। चलिए सही है, अभी एग्ज़ाम दो उसके बाद में बात करते हैं। भाई डरने क्यों लगे हैं ना। चलिए आगे चलते हैं यहाँ पे और अगले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे बताइए क्या होगा, फटाफट से बताइए। यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है आपका, एकदम जानदार शानदार यहाँ पे क्वेश्चन है, बताओ फटाफट से क्या होगा। ज़्यादा बॉय रैगिंग टफ परेशान करते हैं, हाँ बिल्कुल सही बताया। चलिए यहाँ पे क्या होगा राइट आंसर फटाफट से बताइए। एक्चुअली प्रॉब्लम ये थी ना कि जैसे अब सर लोग रैगिंग लेते थे तो वो कोई मतलब अलग ही टास्क देते थे ना, आप लोग समझते हैं ना। मैम जब रैगिंग लेती थी तो हंस के दिखाओ, ये करके दिखाओ, तुम्हारा स्माइली फेस है ना, इस तरीके का मतलब <laughs> रैगिंग वो लिया करती थी, तो इसलिए रैगिंग देने का मन भी नहीं होता था। चलिए फटाफट से क्या होगा राइट आंसर फटाफट से बताइए, बिट फास्ट। कोई दिक्कत नहीं है अंकित, रोने वाली कौन सी बात है, चौदह को नोएडा में पेपर है ना, जाइए आराम से हंसते खेलते हुए जाइए और वहाँ पे आंसर जो एग्जाम है उसको दीजिए, है ना, बी कॉन्फिडेंट है ना। तो यहाँ पे देखो, इसको ध्यान से देखो, है ना, सर्किट को ध्यान से देखिए आप लोग, और सर्किट को अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ से पूछा क्या जा रहा है कि आपका जो रेजिस्टेंस आर की वैल्यू है ना, ये आपसे देखो पूछे जा रहे हैं ना। यहाँ पे करंट कितना आ रहा है हमारा, ये जो टू एम्पियर का करंट है हमारे यहाँ से फ्लो हो रहा है, इज इट ओके. ये देखो वोल्ट मीटर, यहाँ पे क्या लगा है, ये हमारा वोल्ट मीटर लगा है, और ये जो वोल्ट मीटर यहाँ पे वैल्यू कितनी दे रखी है, ये आपको 200 वोल्ट यहाँ पे दे रखा है। से यस और नो। तो अब यहाँ पे जो करंट होगा हमारा, लेट इट बी, ये करंट क्या होगा आई वी, इस करंट आई वी का वैल्यू मैं निकाल सकता हूँ ना, तो करंट आई वी की वैल्यू यहाँ से कितना हो गया हमारा, देखिए वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, तो कितना हो गया हमारा टू के, तो यहाँ पे कितना आ गया हमारा ये जीरो पॉइंट वन एम्पियर यहाँ से हमारा जो आई वी है ये निकल के आ गया। अब यहाँ पे देखो है ना, तो यहाँ पे क्या लगा दीजिए आप, यहाँ पे के सी एल लगा दीजिए, यहाँ से कितना आया टू एम्पियर और यहाँ पे कितना बताया जीरो पॉइंट वन। तो लेट इट बी यहाँ पे करंट क्या मान लो आई आर, तो आई आर का वैल्यू यहाँ से कितना आ गया, incoming is equal to outgoing, तो कितना हो गया टू माइनस जीरो पॉइंट वन, कितना करंट आ गया यहाँ से वन पॉइंट नाइन एम्पियर यहाँ से आ गया। इतना समझ में आया। अब देखो यहाँ पे पैरेलल में जो वोल्टेज होता है हमारा वो कैसा होता है, इक्वल वोल्टेज होता है ना, इक्वल वोल्टेज होता है। तो यहाँ पर भी कितना वोल्टेज मिलेगा बंधु आपको 200 जो वोल्ट है यहाँ पे देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा ना। तो रेजिस्टेंस आर का वैल्यू कितना हो गया हमारा, नथिंग बट two hundred divided by one point nine, तो कितना आ जाएगा हमारा, A is the right option, बिल्कुल ठीक बताया।
लखनऊ तो मैं नहीं जा सकता, भागलपुर भी नहीं जा सकते, लेकिन हाँ जो दिल्ली में है उनके लिए मैं जा सकता हूँ, वहाँ पे शिफ्ट में है ना। तो अगर आपका नोएडा 15 सेक्टर बासठ में है ना, वहाँ पे एकदम बड़ा सेंटर है, तो वहाँ पे जितनों का भी एग्ज़ाम है तो बताना, अगर कोशिश आ, मतलब अगर हो पाया पॉसिबल तो मैं वहाँ पे आपको ज़रूर मिलूंगा। देखो अगले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। If the current through the operating coil of a moving iron instrument double, यहाँ पे करंट जो है इसको क्या किया जा रहा है, अगर डबल किया जा रहा है तो यहाँ पे जो हमारा फोर्स है, फोर्स क्या होगा हमारा, बताओ। फोर्स जो है आपका क्या होगा, फोर्स is nothing but क्या होता है हमारा, टॉर्क होता है। और यहाँ पे फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, नथिंग बट डिफ्लेक्टिंग टॉर्क हो जाएगा। चलो बताओ फटाफट से कितना होगा। अरे अंकित भाई मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करके दिखा रहा हूँ। अगर यहाँ पे इस क्वेश्चन को देखा जाए तो यहाँ पे मैंने तो आपको फुल्ली एक्सप्लेन किया है ना, लेकिन अगर अगर आपको थोड़ा सा भी कॉन्सेप्ट अच्छा आता है तो इतना टाइम देने की ज़रूरत नहीं है आपका, बिल्कुल है ना, ज़्यादा से ज़्यादा इसको थर्टी सेकेंड नहीं लगे सॉल्व करने में। ओके चलो, तो यहाँ पे देखिए टीडी है ना, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट की बात की जा रही है, तो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट में जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है ये क्या होता है, one upon two I square D L upon D theta. तो यहाँ पे हमारा जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, हमारा करंट I square के, और करंट कितना हो रहा है यहाँ पे टू टाइम्स, तो कितना हो गया यहाँ पे फोर्स हमारा यहाँ पे four times will increase. इस option C is the right, D is the right option. अगले प्रश्न पे चलिए, moving iron instrument the iron moves in the direction to cause, the iron move in a direction to cause, in a direction है ना। बताइए यहाँ पे जो हमारा मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट है इसमें आज जो आयरन when, अभी अभी आपको मैंने दिखाया था ना, I think यहाँ पे पहला या दूसरा I think चौथा क्वेश्चन था, तो वो मैंने आपको दिखाया था ना। तो यहाँ पे देखिए जो मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट ये रहा हमारा आयरन when है ना, तो this is your iron vane. तो यहाँ पे ये क्या है हमारा, ये आयरन when है हमारा। ओके, तो ये जो आयरन when है हमारा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या लगा रहता है, ज्वाल वायरिंग, और यहाँ पे आपके इस तरीके के मैग्नेट्स लगे रहते हैं ना। लाइक आप देखिए यहाँ पे आपका ये स्प्रिंग रहता है यहाँ पे, और ये जो पॉइंटर है हमारा क्या करेगा यहाँ पे मूव करेगा ना। तो अब ये जो पॉइंटर यहाँ पे हमारा मूव करेगा तो ऑब्वियसली यहाँ पे देखिए आपका जो टॉर्क है, टॉर्क किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, करंट, और करंट मतलब फ्लक्स। तो फ्लक्स की वैल्यू क्या होती है, phi is equal to M M F upon reluctance है ना, M M F upon reluctance. अब देखिए रिलक्टेंस क्या होता है, reluctance is nothing but it is equal to the electrical resistance. तो क्या होता है आपका इक्विवेलेंट टू इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस, लेकिन इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस कहाँ पे वैलिड होता है हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड में, और रिलक्टेंस कहाँ पे वैलिड होता है हमारा मैग्नेटिक फील्ड में वैलिड होता है। ओके, तो यहाँ पे रिलक्टेंस क्या करता है, जो फ्लक्स इसका अपोज करता है। तो अब यहाँ पे देखिए जो हमारा पॉइंटर है हमारा, इसका यहाँ पे जो टॉर्क है, तो टॉर्क के लिए यहाँ पे फ्लक्स आपका ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे अब फ्लक्स ज़्यादा से ज़्यादा होने के लिए रिलक्टेंस क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए ना। तो यहाँ पे जो पॉइंटर का मूवमेंट है वो कहाँ पे जाएगा, in the path of low reluctance. ठीक है, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, मिनिमम रिलक्टेंस पाथ। ठीक है ना। चलिए ठीक ऑप्शन बताया यहाँ पे मनप्रीत, श्वेता, अजय, वैभव, एवरीवन, है ना, सही आंसर बताया। अगले क्वेश्चन पे चलिए। Moving coil instrument has a resistance of 10 ohm and give a full scale deflection, कितना दे रखा है, 0.5 volt potential difference across it. How it can be adopted, how it can be adopted to measure a current up to 100 ampere, यानी कि 100 एम्पियर का करंट मेजर करने के लिए यहाँ पे क्या अडॉप्ट करना पड़ेगा, बताओ फटाफट से, फटाफट से बताइए, बिट फास्ट सभी लोग बताओ फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, एवरीवन। चलो देखो यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन, है ना। तो यहाँ पे देखिएगा, <clears throat> एक मिनट आगे का स्लाइड देखूँ जरा, यहाँ पे यार जगह नहीं है थोड़ी सी भी, क्या करना चाहिए। हम्म, देखो यहाँ पे क्या होगा। सो, यहाँ पे क्वेश्चन को पढ़िएगा, क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि आपका जो मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट है यहाँ पे कितना दे रखा है, इसका मीटर का रेजिस्टेंस यहाँ पे आपको 10 दे रखा है, और फुल स्केल डिफ्लेक्शन मतलब यहाँ पे जो वोल्टेज है वो कितना हमारा 0.5 है ना। तो अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए हमारा जो मीटर करंट I am, तो मीटर करंट I am का जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा हमारा, so meter current I am है ना, तो मीटर करंट I am क्या हो जाएगा हमारा V M upon R M है ना। तो यहाँ पे मीटर करंट I am निकाल लीजिएगा। तो यहाँ पे वी एम आपको कितना दे रखा है देखिए, सो वी एम will be आपको यहाँ पे 0.5 वोल्ट दे रखा है और मीटर रेजिस्टेंस कितना है आपका 10 ओम दे रखा है ना। तो यहाँ से अपने पास क्या आ गया देखिए, तो अपने पास यहाँ पे 0.5 डिवाइडेड बाई ये कितना आ गया हमारा 10 आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इन्होंने क्या बोला है हमसे, अरे कहाँ भाग रहा है बार बार, ये देखो क्या बोला है यहाँ पे कि यहाँ पे आपको करंट कितना मेजर करना है, 100 एम्पियर का जो करंट है वो आपको मेजर करना है। तो 100 एम्पियर का करंट मेजर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सो वेल नोन यहाँ पे हमारा current is to be measured, I कितना है आपको 100 यहाँ से आपको ये दे रखा है, ठीक है।
अब यहाँ से मल्टीप्लाइंग पावर एम का वैल्यू कितना होगा हमारा, आई अपॉन I am होगा, है ना। तो यहाँ पे बस वैल्यू पुट कर दीजिए, कितना आ जाएगा हमारा यहाँ पे, इसको सॉल्व कर लीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पे जो हमारी वैल्यू होगी required value R S H है ना, तो आर एस एच आपको कितना हो जाएगा यहाँ पे R M upon divided by M minus one. Please solve it. हाँ, तो यहाँ पे देखिए राइट ऑप्शन कितना आ जाएगा हमारा, so A is the right option. Okay, तो ऑप्शन ए जो है आपको सही दिखेगा यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे अच्छा सारे शंट में ही दे रखे हैं ना, अगर सीरीज वाला ऑप्शन होता तो आप वैसे ही एलिमिनेट कर सकते थे, ठीक है। तो option A is the right option. अगला क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे देखिए क्या दे रखा है आपको, मल्टीप्लाइंग पावर जो है आपने दे रखी है, और यहाँ पे क्या कहा जा रहा है आपको जो मिलीमीटर यानी कि जो हमारा अमीटर है इसकी जो मल्टीप्लाइंग पावर कितनी एट दे रखी है, और करंट आपका कितना दे रखा है hundred milli ampere, then the current through the meter. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो, है ना। तो अभी अभी मैंने आपको यहाँ से बताया था मीटर मल्टीप्लाइंग पावर क्या होता है, आई अपॉन I am होता है। क्या पूछा, I am की वैल्यू पूछी है। सो I am will be कितना हो जाएगा, current is to be measured 200 milli ampere divided by कितना आ गया 8। और वेरी सिंपल है ना, तो कितना आ जाएगा 25 मिली एम्पियर। तो इसको सॉल्व कर लीजिएगा, हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए SSC JE में जनरली आपको जो न्यूमेरिकल जो है इसी तरीके से मिलेंगे, और इसी तरीके का यहाँ पे जो है क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जिसमें आपकी जो है सारी के सारे मतलब थर्टी सेकेंड आपको नॉर्मली देखने को लग जाएंगे। और sir next today basic electrical का क्वेश्चन करवाइए, रजत बोल रहा है। देखो रजत यार सबकी डिमांड अलग अलग होती है ना, किसी का कुछ स्ट्रांग है तो किसी का कुछ वीक है, तो how it is possible. हालांकि कल और परसों में जो है रिवीजन का जो है वो रखा गया है कि मैं कल और परसों में एक एक सब्जेक्ट को करके आपका पूरा जो है रिवाइज यहाँ पे करा दूंगा। चल अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे मैराथन चल रहा है और आप लोगों की जो एनर्जी है डाउन हो गई। यार ऐसे काम नहीं चलेगा, दो दिन आपके बचे हैं यार, इलेक्ट्रिकल वाले कभी थकते हैं क्या? अब देखिए अगर थक जाओगे तो यहाँ पे जो अंधेरा रोशनी है सभी अंधेरा अभी कायम हो जाएगा, तो थकने की ज़रूरत नहीं है यार। भले ही सुबह से शाम तक भूल गए क्या वो, मतलब रात रात भर की पढ़ाई, एक रात मतलब सेमेस्टर पढ़ के यहाँ पे निकाल देना एक रात भर में, है ना, अच्छे अच्छे पॉइंटर्स लेके आना। सब यहाँ पे जो मोटिवेशन है यहाँ पे रखिए ना, एम्पलीट्यूड एकदम हाई होना चाहिए यार, थकना नहीं। देखिए वॉचिंग कितनी कम हो गई, ऐसा नहीं करना है अपने आप को। मैं भी सुबह से यहाँ पे लेक्चर्स दे रहा हूँ अभी आपको, है ना, और कंटिन्यूसली यहाँ पे चल रहा है, कल भी लूँगा परसों भी लूँगा। तो it does doesn't mean that कि आप तो मतलब आराम से बैठ के देख रहे हैं ना, तो यहाँ पे थकने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है आपको, है ना। जब भी एक्चुअली क्या होता है ना कि हम अपने माइंड से ऐसे सोचते हैं कि यार हम वी आर टायर्ड, अब नहीं हो सकता, वहाँ से स्टार्ट कीजिएगा, क्योंकि आपके अलावा कोई दूसरा व्यक्ति दुनिया के किसी न किसी कोने में बैठ के पढ़ रहा है और वो डेफिनेटली आपसे आगे निकलेगा, क्योंकि हार्ड वर्क का कोई यार सब्स्टिट्यूशन नहीं है। जो हार्ड वर्क करेगा सो आगे जाएगा, वो उसमें चाहे मैं हूँ, आप हो या कोई भी थर्ड पर्सन हो, जो हार्ड वर्क ऑलवेज रिफ्लेक्टेड, ये कहावत हमेशा सत्य है और आगे भी सत्य रहेगी। तो आप भाई देख लो, है ना, आपकी मर्जी क्या करना है। आगे का क्वेश्चन देखो यहाँ पे।
सो, आपका क्वेश्चन ये ठीक क्वेश्चन है। क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ो, है ना। क्वेश्चन की जब लैंग्वेज अगर आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको एक यहाँ पे क्लू मिलेगा, क्या, हाफ फुल स्केल, है ना। ये वाला क्लू मत भूल जाओ, यानी कि यहाँ पे जो हमारी फुल स्केल है, फुल स्केल पे कितना रीड कर रहा है, हाफ स्केल को रीड कर रहा है ना। यहाँ पे क्वेश्चन का मेन पॉइंट है। चलो, तो current through the volt meter आपको पूछा है, तो यहाँ पे सेंसिटिविटी आपको कितना दे रखा है, सेंसिटिविटी आपको एक हज़ार, पूरे एक हज़ार का नोट है ना। और यहाँ पे जो हमारा वोल्टेज है ये कितना दे रखा है आपको, हंड्रेड वोल्ट दे रखा है। तो यहाँ पे जो हमारा आरवी होगा वो क्या होगा, हमारा ओम पर वोल्ट मीटर होता है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा हंड्रेड इंटू थाउजेंड, है ना। तो ये कितना आ गया हमारे पास में, हंड्रेड के आ गया, ठीक है। So this is the R V. उसके बाद में यहाँ पे करंट I we का वैल्यू कितना हो जाएगा हमारा, so I V is nothing but V upon R V. तो यहाँ पे हमारे पास में जो वैल्यू रख दीजिए कितना हो जाएगा hundred divided, so this is a one milli ampere. अब देखो यहाँ पे आंसर आपको ये दे रखा है वन मिली एम्पियर, लेकिन मैंने क्या बोला कि यहाँ पे हाफ फुल स्केल, यानी कि ये हमारा जो आंसर आया वन मिली एम्पियर किस पे आया है, फुल स्केल पे आया है। किस पे, फुल स्केल। और लेकिन वो कह क्या रहा है कि जो मीटर की रीडिंग है वो किस पे है आपकी, हाफ स्केल पे है ना। तो हाफ स्केल पे क्या हो जाएगा हमारा, हाफ स्केल, तो हाफ स्केल पे रीडिंग कितना आ जाएगा हमारा 0.5 मिली एम्पियर, यानी कि आई कितना हो जाएगा हमारा, आई बाई टू कर दीजिए इसको। गेटिंग, चलो बढ़िया, आगे चलते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की तरफ। टू वोल्ट मीटर, आपको दो वोल्ट मीटर यहाँ पे दे रखे हैं, zero to three hundred volt connected in the parallel to A C circuit, ठीक है। एक जो हमारा वोल्ट मीटर वो मूविंग आयरन टाइप का है और दूसरा कौन सा है, और मूविंग आयरन टाइप है वो कितना रीड कर रहा है, दो सौ वोल्ट। और दूसरा कौन सा यहाँ पे पीएमएमसी, उसकी जो रीडिंग है वो हमारी पूछी है। तो यहाँ पे दो पैरेलल में वोल्टेज लगा रखे, एक मूविंग आयरन टाइप और दूसरा कौन सा है हमारा पीएमएमसी, है ना। अब देखिए इतना सारा इंग्लिश यहाँ पे लिखने का कहाँ ज़रूरत था, एकदम है ना बुड़बक है कि नहीं है। आपको पता है कि जो पीएमएमसी है कहीं भी इसको लगा दो सीरीज पैरेलल पीएमसी, क्या रीड करेगा, ओनली डीसी रीड करेगा, है ना। और यहाँ पे क्या हमारा एसी है आपका, तो रीडिंग कितना हो गया, जीरो रीडिंग हो गया कि नहीं हो गया। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, है ना। चलो आगे का यहाँ पे आंसर देखते हैं। To increase the range of AC ammeter you would use. यहाँ पे देखिए एसी अमीटर की रेंज इंक्रीज करने के लिए हम क्या करते हैं, तो यहाँ पे देखिए अगर मैं मूविंग आयरन अमीटर का केस जो है यहाँ पे कंसीडर कर लूँ, है ना, तो जो मूविंग आयरन अमीटर होते हैं, तो ये रहा हमारा अमीटर, है ना। तो यहाँ पे ये क्या है, शंट ब्रांच पैरामीटर, और यहाँ पे शंट ब्रांच पैरामीटर के साथ में क्या हमारा ये मीटर यहाँ पे लगा हुआ है। तो यहाँ पे जो मीटर है इसका क्या हो जाएगा, आर एम रेजिस्टेंस, और एल एम क्या हो गया इंडक्टेंस, ये क्या हो गया हमारा आर एस एच, और ये क्या हो गया हमारा एल एस एच। तो देखिए यहाँ पे जनरली हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो पैरेलल में रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस जो है लगा देते हैं मीटर की रेंज इंक्रीज करने के लिए, ओके।
लेकिन यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखिए, एक ही कहानी में कहा गया है कि जनरली इसकी जो रेंज है वो आपकी ज़्यादा होती है, इनफैक्ट ज़्यादा ही होती है, तो यहाँ पे जो करंट ट्रांसफार्मर है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। चलो हाउ एवर यहाँ पे जो आंसर है वो किसके साथ ही आप लोग जाएंगे, यहाँ पे सी टी के साथ नहीं जाएंगे, ऑप्शन डी के साथ ही जाएंगे, ठीक है। लेकिन बुक में करंट ट्रांसफार्मर लिखा हुआ है, लेकिन आयोग ने जो आंसर है वो क्या है आपका inductance across the meter. Generally हम ये करते हैं, हालांकि दोनों ही ऑप्शन ठीक है ना, कंट्रोवर्सी यहाँ पे पैदा हो जाती है। अब देखिए यहाँ पे जनरली जो हमारा यहाँ पे मीटर है ना, मीटर करंट I am है ना, इसमें किसका इफेक्ट देखने को मिलता है, फ्रिक्वेंसी का इफेक्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ से जो फ्रिक्वेंसी है, फ्रिक्वेंसी के इफेक्ट को मिनिमाइज करने के लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हमारा मीटर और यहाँ पे जो शंट ब्रांच पैरामीटर, इसका टाइम कांस्टेंट कैसा होना चाहिए, they should be equal. तो यहाँ पे आपका जो टाइम कांस्टेंट है किसका, शंट, और यहाँ पे टाइम कांस्टेंट किसका होना चाहिए, मीटर। ये कितना होना चाहिए हमारा, इक्वल होना चाहिए। और टाइम कांस्टेंट क्या होता है आपका, एल अपॉन आर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, L S H upon R S H, और ये क्या हो जाएगा हमारा, L M upon R M. तो ये कौन सी कंडीशन है हमारी, ये कंडीशन किसके लिए, to eliminate the frequency effect in the meter. इसको लिख लेना अपने वहाँ पे पॉइंट पुस्तक में। अब पूछो सर थोड़ा सा यहाँ पे देखो समझ नहीं आया, देखो यहाँ पे बंधु मीटर का यहाँ पे जो रिएक्टेंस है, मीटर का रिएक्टेंस क्या होगा, एक्स एम, एक्स एम की वैल्यू क्या होगी हमारी, two pi F L M, है ना। फ्रिक्वेंसी अगर वेरी हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, मीटर का रिएक्टेंस वेरी हुआ, हेंस जो मीटर का करंट है ये वेरी होगा कि नहीं होगा ना, तो यहाँ पे क्या आएगा, रिड्यू एरर आएगा कि नहीं आएगा। तो फ्रिक्वेंसी की वजह से जो एरर है इसके लिए यहाँ पे देखिए वंस टाइम कांस्टेंट हमारा इक्वल आएगा, तो यहाँ पे जब पूरा डेरिवेशन करेंगे तो आप देखेंगे कि जो मीटर का करंट है they are the independent of the inductance, और रेजिस्टेंस के केस में तो कोई फ्रिक्वेंसी इफेक्ट आएगा नहीं ना। तो मीटर कांस्टेंट एंड शंट का जो शंट ब्रांचेस का टाइम कांस्टेंट कैसा होना चाहिए, इक्वल। चलो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, बताइए क्या होगा। तो यहाँ पे सुहेला, लवदीप एकदम सही आंसर दे रहे हैं यहाँ पे, शनवी, रजत, लवदीप, सना, बबीता, वेरी नाइस। चलो आगे का आंसर बताइए यहाँ पे क्या होगा, एवरीवन बिट फास्ट। और यहाँ पे देखो जिन्होंने अभी तक जो है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो फटाफट से जाके ज्वाइन कर लें, मैं सारे जो पीडीएफ है वहाँ पे भेज दूंगा, ठीक है। आपको सिंपल क्या सर्च करना है, अभिनेश सिंह, आगे लिखा होगा ऑफिशियल, है ना, जहाँ मेरी डीपी भी लगी होगी, तो अभिनेश सिंह ऑफिशियल, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, और जो अभी पीडीएफ है मैं वहाँ पे तुरंत का तुरंत भेज दूंगा। चलिए फटाफट से बताइए अगले प्रश्न का आंसर क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे EMF induced in a coil rotating in a uniform magnetic field will be maximum when the, है ना। तो यहाँ पे बेसिकली मशीन का क्वेश्चन आ गया। तो आपको पता है कि जो Faraday law of electromagnetic induction है, ई क्या होता है हमारा, directly proportional to d psi by d t, है ना। और डी साई हमारा क्या है, फ्लक्स लिंकेज। तो यहाँ पे ई की वैल्यू किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आएगी, minus N d phi by d t, है ना।
अब हमारा यहाँ जो माइनस है ये क्या बताता है, लेंज लॉ के बारे में बताता है, इफेक्ट अपोज द कॉज। और यहाँ पे D phi by D T क्या बता रहा है, ई के बारे में, है ना, फेराडे लॉ। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो ई है, ई मैक्सिमम होने के लिए आपका जो फ्लक्स की लिंकिंग है ये कैसी होनी चाहिए, मैक्सिमम। तो यहाँ पे ई मैक्सिमम आपका कब मिलेगा, ऑफकोर्स यहाँ पे हमारा जो rate of change of flux कैसा होना चाहिए, इट शुड बी मैक्सिमम। तो अगर rate of change of flux हमारा मैक्सिमम होगा तो यहाँ पे ई भी कैसा मिलेगा, मैक्सिमम मिलेगा कि नहीं मिलेगा ना। तो क्या हो जाएगा, rate of change of flux linkage is maximum. So option D is the right option. आप में से यहाँ से किसी ने गलत आंसर तो नहीं बताया। फ्लक्स देखो, फ्लक्स कम या ज़्यादा मैटर नहीं करता है ना, मैटर क्या करेगा आपका D phi by D T है ना। आपका फ्लक्स का रेट है जो आपका rate of change of flux वो कितना है हमारा, है ना। फ्लक्स आपका ज़्यादा हो उससे कोई मैटर नहीं करता हमारा, है ना। Rate of change of flux हमारी कैसी होनी चाहिए, मैक्सिमम होनी चाहिए, तभी हमारा जो ईएमएफ है वो क्या होगा आपका ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेगा। चलो, moving coil PMMC and moving iron instrument can be distinct by observing, है ना। तो देखो वैसे तो इसमें बहुत सारे डिफरेंस होते हैं ना। मूविंग हमारा जो पीएमएमसी वो सिर्फ डीसी को रीड करता है और ये एसी और डीसी दोनों को रीड करता है ना। लेकिन यहाँ पे देखिए जो मेन हमारा जो डिफरेंस होता है पीएमएमसी और मूविंग आयरन में, तो यहाँ पे देखिए जो हमारा पीएमसी के लिए पीएमएमसी के लिए जो हमारा थीटा होता है, थीटा क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई होता है। और यहाँ पे जो हमारा मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट है ना, मूविंग आयरन, तो मूविंग आयरन के लिए यहाँ पे जो हमारा थीटा है, थीटा क्या होता है, directly proportional to the I square. यहाँ पे स्केल कैसा आ रहा है हमारा, लीनियर स्केल आ रहा है, और यहाँ पे कैसा आ रहा है, नॉन लीनियर आ रहा है ना। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, बेसिकली स्केल के बिहाफ में क्या होता है इसको डिफाइन किया जाता है। अच्छा, एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखो, हमारे जो एम आई इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, एम आई इंस्ट्रूमेंट है ना, तो एम आई मूविंग आयरन जो इंस्ट्रूमेंट है ये आपके लेस एक्सपेंसिव होते हैं। M I instruments are less expensive और less expensive as compare to the as compare to the M I sorry यहाँ पे जो पीएमएमसी, हमारे जो पीएमएमसी है, पीएमएमसी के कंपैरिजन में क्या होता है, काफ़ी सस्ते होते हैं। इनफैक्ट रफ कंस्ट्रक्शन भी होता है इनका। ओके, चलो आगे चलते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ। खाना खा लेते हैं, गुरुजी से बाद में मिलते हैं। अंकित, खाना पीना मैंने कल बोला था ना कि सब कुछ करके बैठना है ना, फिर भी सुनते नहीं हो सभी के सभी लोग। आगे चलते हैं यहाँ पे speed of megger is kept at, तो यहाँ पे देखो अभी अभी मैंने आपको बताया था, no need of much more explanation, क्या होगा हमारा 160 आरपीएम है ना। तो मेगर की स्पीड कितनी होती है, 160 आरपीएम, इसको याद रखना, क्वेश्चन जो है आपका पूछा जाता है। तो यहाँ पे देखो अपने दिवाकर बंधु, अजय बंधु, हर्षुल, अजय और ये सभी लोग एकदम सही आंसर बता रहे हैं। चलो गर्दा उड़ा दो अगले क्वेश्चन का। Which instrument is use to measure the high resistance, है ना। तो देखो यहाँ पे सारे के सारे रेजिस्टेंस जो हमारे।
यहाँ पे मेथड है वो आपको दे रखे हैं। तो यहाँ पे देखिए जो मेगर है हमारा, अभी अभी बताया था किसके लिए यूज़ होता है, इंसुलेशन रेजिस्टेंस, जो कि जनरली कैसा होता है, हाई रेजिस्टेंस होता है ना। तो सारे मेथड को देखो, यहाँ पे कैल्विन डबल ब्रिज किसके लिए होता है हमारा, लो रेजिस्टेंस के लिए यूज़ होता है। कैरी फॉस्टर जो हमारा स्लाइड वायर ब्रिज है किसके लिए होता है हमारा, मीडियम रेजिस्टेंस के लिए यूज़ होता है, मीडियम है ना। और यहाँ से जो हमारा व्हीट स्टोन ब्रिज है किसके लिए होता है आपका, सेम यहाँ पे जो मीडियम रेजिस्टेंस इसके लिए यूज़ होता है। तो राइट ऑप्शन क्या हो गया, मेगर। हम्म, अब यहाँ पे देखिएगा जितने भी हमारे यहाँ पे ब्रिजेस वगैरह हैं इसको देखिए एक बार। तो यहाँ पे देखिए ये स्पेस किसी चीज़ के लिए तो छोड़ा गया होगा, ओके। तो यहाँ पे देखिए जो रेजिस्टेंस के बारे में ये तो मैंने आपको बता ही दिया। तो यहाँ पे जो ब्रिजेस हैं, ब्रिजेस के बारे में आपको बता देता हूँ एक बार, या फिर आगे क्वेश्चन आएगा वहीं पर बताऊँगा। चलो, If a dynamometer type wattmeter is connected in a AC circuit, the power indicated by the wattmeter. So again देखिए no need of much explanation, आपको ऑलरेडी शुरू लेक्चर के शुरुआत में एक्सप्लेन किया था average power. Three wattmeter method of power measurement can be used to measure a power, balance, unbalance, both balance है ना, या अनबैलेंस। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो थ्री वाट, ये थ्री है ना, थ्री की जगह फटाफट से यहाँ पे पहले टू कर लो है ना, ये आंसर गलत लग दिया। यहाँ पे थ्री की जगह क्या होगा, यहाँ पे टू वाट मीटर है ना, टू वाट मीटर करो यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे जो टू वाट मीटर होगा, तो टू वाट मीटर देखिए ये रहा हमारा। तो लोड आपका दो तरीके का होता है ना। तो यहाँ पे जो हमारा इंडक्टर और कैपेसिटर है, हमारा इंडक्टर और जो कैपेसिटर है इसमें देखिए यहाँ पे क्या होगा, सॉरी वैभव देखिए अभी वो चीज़ पॉसिबल नहीं है, अगर ऐसा कुछ डाउट होता है ना तो एक लेक्चर यार पहले बता दिया करो है ना, तो क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं तो बीच में क्लास जो है का पूरा घुमा नहीं सकते हैं ना। Try to understand, I hope आप समझ रहे होंगे एग्जैक्टली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ये प्रॉब्लम होती है ना, तो इसीलिए मैं कहता हूँ ना कि अगर कोई डिमांड होती है नेक्स्ट लेक्चर के लिए तो ऑफलाइन कमेंट में जाके बता दिया करो। अब यहाँ पे देखो हमारा लोड स्टार और डेल्टा दो तरीके का हो सकता है। तो यहाँ पे जो ब्लॉन्डेल थ्योरम था हमारा, ब्लॉन्डेल थ्योरम है ना, तो जो ब्लॉन्डेल थ्योरम था, ब्लॉन्डेल थ्योरम ने अपने को क्या बताया था, यहाँ पे इस चीज़ को याद रखना है ब्लॉन्डेल थ्योरम का ना, इन्होंने ही बताया था कि अगर यहाँ पे मैं क्या करूँ, दो वाट मीटर के जो पीसी है ना, पीसी को कहाँ पे कनेक्ट कर दूँ, दो वाट मीटर के एक कॉमन पॉइंट पे कनेक्ट कर दूँ है ना। अगर पीसी को मैं कहाँ पे कनेक्ट कर दूँ दोस्तों, एक कॉमन पॉइंट के साथ मैं कनेक्ट कर दूँ, तो यहाँ पे जो हमारी टोटल पावर होगी पीटी, वो क्या होगा आपका, it will be reading of watt meter one plus watt meter two के इक्वल आ जाएगा है ना। अब देखो यहाँ पे मैं आपको प्रूव भी कर देता हूँ, यहाँ पे डब्लू वन है ना, डब्लू वन का रीडिंग क्या होगा हमारा, पावर क्या होता है आपका वी इंटू आई, ये होता है कि नहीं होता है। यहाँ पे करंट कितना फ्लो हो रहा है, I one current flow हो रहा है तो यहाँ पे कितना ले लो I one. अब देखो यहाँ पे ना ये जो वाट मीटर वन है किसके किसके बीच में लगा है आपका, आर और बी के बीच में लगा है ना। तो अब जो वोल्टेज जाएगा ये कौन सा वोल्टेज जाएगा हमारा, ये वाला वोल्टेज जाएगा कि नहीं जाएगा, तो क्या जाएगा V one minus V three इसके अक्रॉस जाएगा ना। तो कितना हो जाएगा हमारा V one minus V three. Similarly यहाँ पे वाट मीटर टू का रीडिंग देखिएगा यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे करंट कौन सा जा रहा है हमारा आई टू है ना, तो यहाँ पे क्या ले लो आई टू ले लो। अब यहाँ पे देखिए वोल्टेज कौन सा रीड करेगा, ये वाला है ना, प्रेशर कॉइल तो इन दोनों के यहाँ पे अक्रॉस लगा है ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा, it is your V two minus V three. और यहाँ पे आप क्या करो, यहाँ पे वैल्यू रख दीजिएगा ना। अब यहाँ पे देखिए आपका जो let it be balance load है, तो यहाँ पे देखिए अकॉर्डिंग टू अगर बैलेंस लोड है हमारा तो I one plus I two plus I three will be क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से वैल्यू निकाल के रख दीजिएगा, तो यहाँ पे जो हमारी रीडिंग है वो किसके इक्वल आ जाएगी, थ्री फेज पावर के इक्वल यहाँ पे आपकी जो पावर है वो निकल के आ जाएगी, है ना। अब यहाँ पे ये फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारा लोड बैलेंस है या फिर अनबैलेंस है ना। अगर अनबैलेंस लोड भी है तब उसके लिए अगर आप ड्राइव करेंगे तभी हमारा एक्सप्रेशन सेम ही आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो टू वाट मीटर मेथड है आपका, चाहे हमारा बैलेंस लोड हो या फिर अनबैलेंस हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। ऑल्सो चाहे स्टार हो या फिर चाहे डेल्टा हो, दोनों के लिए क्या होता है हमारा ये एप्लीकेबल होता है, ठीक है। चलो, in which of the following do the measurement find their application. यहाँ पे अब मतलब ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, ठीक है। टेलीग्राम उसमें मैं लिंक डाल दूंगा, अच्छा चैट ग्रुप है ना उसकी भी लिंक डाल दूंगा, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, नो इश्यू। बाकी जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है फटाफट से जाओ और ज्वाइन कीजिएगा, सर्च करो सिंपल अभिनीत सिंह है ना, आगे लिखा होगा ऑफिशियल, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। और वहाँ पे सारे आपके जो जॉब नोटिफिकेशन है वो भी आपको मिल जाएंगे ना, कौन सा नोटिफिकेशन आ रहा है कौन सा नहीं आ रहा है, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। अब देखो यहाँ पे कॉमन सेंस है, यहाँ पे आपका मेजरमेंट है ना, तो मेजरमेंट का मतलब क्या होता है कि एक कोई यहाँ पे जो सिग्निफि अनसिग्निफिकेंट क्वांटिटी उसको सिग्निफिकेंट क्वांटिटी में बताना। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा हमारा, कंट्रोल ऑफ प्रोसेस हो जाएगा, इंजीनियरिंग एक्सपेरिमेंट सभी तो है ना, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा ए बी सी। तो इन सारे एप्लीकेशंस में आप देखते हैं यहाँ पे मेजरमेंट जो हमारा यूज होता है। Volt meter with a broad band width. अब देखो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन में मतलब सारे के सारे कॉन्सेप्ट इसने यूज़ कर लिए। यहाँ पे जो क्वेश्चन है इसमें सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट है वो यूज़ किए हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे किसकी बैंड विड्थ की है ना, ब्रॉड बैंड विड्थ है ना, तो आपको पता है कि हमारा जो बैंड विड्थ होता है, bandwidth bandwidth into gain, bandwidth और गेन का जो हमारा प्रोडक्ट होता है वो कैसा होता है अपना, कांस्टेंट होता है कि नहीं होता है ना। तो अब देखिए अगर यहाँ पे बैंडविड्थ अगर हमारी हाई है, बैंडविड्थ अगर हमारी हाई है, इसका मतलब गेन क्या होगा आपका कम होगा, है ना, तो गेन आपका रिड्यूस होगा। और बैंडविड्थ हाई होने का मतलब होता है कि स्टेबिलिटी हाई होना, स्टेबिलिटी।
तो सर्किट की जो स्टेबिलिटी वो कैसी होगी, हाई स्टेबिलिटी होगी। यहाँ से एक कॉन्सेप्ट हमें समझ में आ गया। दूसरा कॉन्सेप्ट देखिए यहाँ पे जो हमारा बैंडविड्थ होता है आपका, it is also directly proportional to the noise. आप जो हमारी बैंडविड्थ है, अगर बैंडविड्थ को इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे जो सिग्नल टू नॉइज़ पावर है, इसमें जो नॉइज़ है हमारा क्या होगा, ऑल्सो इंक्रीज होगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, नॉइज़ के साथ साथ में देखने के लिए आपकी ऑब्वियसली स्टेबिलिटी हाई होगी तो सेंसिटिविटी भी क्या होगा आपका, हाई होगा। ठीक है, तो high sensitivity and high noise देखने को आपको मिलता है। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए। चलिए देख, लो नहीं होगा, जो नॉइस पावर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, बैंडविड्थ के। आपने यहाँ पे अगर थोड़ा बहुत भी सिग्नल सिस्टम पढ़ा होगा तो जो नॉइस पावर होता है हमारा, सिग्नल टू नॉइस पावर, वो बैंडविड्थ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ना। आ गया भाई, पानी वानी नहीं पीने दोगे क्या इलेक्ट्रिकल इंजीनियर? थोड़ा पानी वानी भी पी लिया जाता है ना, तब से तो बोल रहा हूँ, थोड़ा सा भी मोहलत दे दिया करो, दो मतलब एक दो मिनट की। चलिए आगे का आंसर बताइए, यहाँ पे क्या होगा, बिट फास्ट सभी लोग बताइए। तो अब देखिए यहाँ पे what is the unit of the electrical process. अरे देखिए एकदम मतलब सिंपल क्वेश्चन आ गया ना, E M F nothing but volt. What should be the observe when connecting a volt meter into a DC circuit. अच्छा यहाँ पे देखो हमारा जो वोल्ट मीटर है, अगर डीसी सर्किट में आप लगाते हो तो क्या होगा। Obviously in case of DC आपको पता है कि हमारा जो सबसे कंसर्निंग पॉइंट है वो क्या है आपका, पोलैरिटी है ना। तो अगर यहाँ पे देखो पोलैरिटी, अगर आप मैं बात करूँ यहाँ पे वी डी सी और वी ए सी है ना, अगर सेम मैग्नीट्यूड की बात करूँ, दोनों कैसे हमारे सेम हैं, तो बताइए यहाँ पे सबसे ज़्यादा खतरनाक कौन होगा, डीसी या फिर एसी? ऑफकोर्स यहाँ पे डीसी हमारा ज़्यादा खतरनाक होगा ना। नैना कल बताया तो था, अब जब तक क्लास है तब तक मतलब चलेगा, अभी क्वेश्चन जब तक खत्म नहीं हो जाते। तो अब यहाँ पे देखिए पोलैरिटी जो हमारा सबसे कंसर्निंग पॉइंट जो यहाँ पे होता है। आगे का यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, potential divider is normally connected. तो हमारा जो सिस्टम होता है, सिस्टम में जो पोटेंशियल डिवाइडर है देखिए कहाँ पे कनेक्ट होता है ना। तो पोटेंशियल डिवाइडर देखो यहाँ पे जनरली क्या होता है, जो हमारा जनरेटिंग स्टेशन होता है ना, तो जनरेटिंग स्टेशन से outside, so let it be, ये क्या हो गया हमारा आरजी जनरेटिंग रेजिस्टेंस और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस। अब देखिए यहाँ पे ये जो आउटसाइड है ना ये, तो यहाँ पे आउटपुट निकाल लेते हैं हम लोग, है ना। तो यहाँ पे जो हमारा पोटेंशियोमीटर होता है वो आ, मतलब जो स्लाइडिंग वायर है ना, यहाँ पे कहाँ होगा, आउटसाइड द जनरेटर। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, हमेशा यहाँ पे ऑब्वियसली आपको वोल्टेज को डिवाइड करेगा ना पोटेंशियोमीटर, तो outside the generator. Which of the following AC bridge is preferred for the measurement of the inductance having the high Q coils, है ना। अब देखो हाई क्यू लो क्यू इस तरीके के जो क्वेश्चन आपको काफ़ी देखने के लिए मिल जाएंगे मेरे दोस्त। तो यहाँ पे गाइज आपका देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि इसका हाई क्यू, तो हाई में कौन सा ब्रिज होता है हमारा, जो हेज ब्रिज होता है ये किसके लिए यूज होता है, हाई। तो यहाँ पे देखो एच मतलब हाई, तो क्या हो गया हाई, है ना। दूसरा कौन सा ब्रिज होता है हमारा, मैक्सवेल ब्रिज है ना। तो मैक्सवेल एम मतलब कौन सा हो गया हमारा, मीडियम। तो मैक्सवेल ब्रिज किसमें यूज होगा हमारा, मीडियम क्यू कॉइल्स में यूज होगा ना। बचा कौन सा आपका, एंडरसन। तो जो एंडरसन ब्रिज है हमारा, एंडरसन बेचारा किसके लिए यूज होगा आपका, लो के लिए यूज होता है ना। तो these are the measurement of the inductance. अब यहाँ पे एक और याद रखना, हैवी साइड म्यूचुअल इंडक्टेंस, कौन सा, हैवी साइड म्यूचुअल इंडक्टेंस। तो आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा ना, म्यूचुअल इंडक्टेंस। तो यहाँ पे जो heavy side mutual inductance bridge है किसके लिए यूज होता है हमारा, म्यूचुअल इंडक्टेंस के लिए ही क्या होता है आपका यूज किया जाता है। ओके, अब बात करते हैं मेजरमेंट ऑफ कैपेसिटेंस की। तो देखिए यहाँ पे जो कैपेसिटेंस का मेजरमेंट है इसके लिए हम दो ब्रिज यूज करते हैं, कौन सा, एक तो होता है हमारा D Schottky bridge, D Schottky bridge, और दूसरा कौन सा होता है हमारा यहाँ पे शेयरिंग ब्रिज, शेयरिंग ब्रिज। अब देखिए यहाँ पे जो डी शॉटी ब्रिज है जनरली कैसा होता है, इस पे डिसिपेशन फैक्टर एक्यूरेट नहीं निकलता है। तो यहाँ पे जो बेस्ट मेथड होता है कैपेसिटेंस के मेजरमेंट के लिए वो कौन सा होता है हमारा, शेयरिंग ब्रिज, ठीक है। तो रिमेंबर this, यहाँ से डेफिनेटली एक क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। चलो आगे चलते हैं, यहाँ पे पोटेंशियल ट्रांसफार्मर are used. तो देखिए जो हमारा पीटी होता है, तो ये देखिए यहाँ पे एनएसपी लीजिए, इस तरीके का आपको जो पीटी है वो एक्चुअल में दिखता है ना, सभी स्टेशन में आपने देखा होगा। तो ये हमारा पीटी है आपका। अब जो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर में करंट ट्रांसफार्मर का रिवर्स है ना। यहाँ पे जो हमारा प्राइमरी होता है, प्राइमरी में क्या होते हैं हमारे मैनी टर्न्स होते हैं, और जो सेकेंडरी इसमें क्या होते हैं हमारे फ्यू टर्न्स होते हैं ना। अब यहाँ पे देखिए जो हमारा पीटी है, तो जनरली जो हमारा बस बार होता है ना, जो हमारा बस बार होता है, तो बस बार आर वाई बी, तो हमारा जो बस बार होता है हमारा बस बार पे जो हमारा ईच फीडर होता है, सॉरी ईच फेज है ना, तो बस बार पे जो हमारा फेज वोल्टेज होता है, सॉरी जो फेजेस होते हैं, फेजेस का वोल्टेज मेजर करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, जो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है इसको यूज़ किया जाता है। अब जो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है यहाँ पे याद रखना, इसका जनरली जो सेकेंडरी रेटिंग होता है नॉर्मली कितना होता है, hundred one one ten by root three, ये इसका जो सेकेंडरी रेटिंग हमारा देखा जाता है। तो ये क्या है एक आपका यहाँ पे जो सब स्टेशन है यानी कि एक मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है आपका C T as well as P T. Okay, चलो आगे चलते हैं। आ, कौशल शुक्ला, हाय हाय कौशल, क्या हाल चाल है? चलिए बताइए फटाफट से।
फटाफट से बताइए, यहाँ पे गर्दा उड़ा दीजिएगा। और लेबोरेटरी टाइप वाट मीटर साथ है ना, देखो तो जो लैब में हमारे जो वाट मीटर है वो कौन से यूज़ होते हैं, तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो हमारे इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप वाट मीटर ये जनरली हमारे यूज़ किया जाता है। चलो बताओ आगे का क्वेश्चन क्या होगा, फटाफट से बताइए अगले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बिट फास्ट एवरीवन। चलो तो यहाँ पे श्वेता, इंदिरा, बबीता सभी लोग अच्छे से आंसर बता रहे हैं। A dynamometer type watt meter compensating coil, यहाँ पे देखो किसकी बात की जा रही है, कंपनसेटिंग कॉइल की, है ना। तो जनरली जो लो वाट मीटर्स होते हैं हमारे, low power factor watt meter, देखो यहाँ पे तो ये रहा आपका सीसी जो कि सिंगल टन को यहाँ पे दर्शाएगा लोड, और यहाँ पे जो हमारा सप्लाई है इसके अक्रॉस यहाँ पे क्या लगा देंगे, प्रेशर कॉइल है ना, आरपी। तो अब देखिए यहाँ पे जो हमारा प्रेशर कॉइल है और ये हमारा सीसी है, तो यहाँ पे देखिए जो हमारा एरर है, तो यहाँ पे एरर को कॉम्पनसेट करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो हमारा आईपी और आईसी है ना, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्रेशर कॉइल करंट आईपी और ये क्या हो जाएगा आईसी। तो इसको कॉम्पनसेट करने के लिए हम यहाँ पे ये जो है ना सीरीज कॉइल, आपका जो यहाँ पे पीसी है इसके इक्वल यहाँ पे क्या लेते हैं टर्न्स, और इसको कहाँ पे लगा देते हैं इन सीरीज विद पीसी, है ना, पीसी के साथ में हम सीरीज में कनेक्ट कर देते हैं, सो दैट यहाँ पे हमारी जो एरर है low power factor watt meter की उसको कंपनसेट किया जा सके। तो has equal number of turns of नहीं, has equal number turns of current coil and it connected in series with the voltage coil या फिर पीसी। तो option B is the right option. चलो ऑप्शन सी कैसे हो गया आप लोगों का, समझ नहीं आया मुझे। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी मतलब करंट कॉइल के इक्वल होगा, करंट कॉइल में ही कनेक्ट कर रहा है, बढ़िया गजब। अगला क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे फैंटम लोडिंग के बारे में, है ना। तो watt meter is being tested on the phantom loading, और यहाँ पे फैंटम लोडिंग कितना बता रहे हैं आपको, वाट मीटर की रीडिंग 60 वाट है ना। तो व्हाट इज फैंटम लोडिंग, यहाँ पे देखो फैंटम लोडिंग के बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका स्क्रीनशॉट ले लेना ना। तो बेसिकली जो एनर्जी मीटर या फिर बाकी कोई भी हमारी डिवाइस है फैंटम लोडिंग पे यहाँ पे टेस्टिंग के लिए कनेक्ट किया जाता है ना। तो यहाँ पे इसका जो बेस्ट यूज़ है वो क्या हमारा टेस्टिंग है ना, टेस्टिंग ऑफ इंस्ट्रूमेंट इसके लिए यूज़ किया जाता है। अब फैंटम लोडिंग देखो क्या होता है एक्चुअल में, आप जैसे मान लीजिए आपके पास में ये एनर्जी मीटर है ना, अब आपको डायरेक्टली मान लीजिए आपने लोड में कनेक्ट कर दिया, तो डायरेक्टली कनेक्ट करने से पहले टेस्ट करोगे कि नहीं करोगे, जैसे ट्रांसफार्मर में O C S C induction motor ना व्हाटएवर, हर जगह हम टेस्ट करते हैं ना। तो टेस्टिंग का मतलब होता है कि with actual loading it testing है ना, with actual loading testing it. अब इसमें देखिए यहाँ पे जो फैंटम लोडिंग है ये काम कैसे करता है, एक्चुअल में एक्चुअल लोडिंग की तरह ही काम करता है, लेकिन यहाँ पे जो फैंटम लोडिंग है आपका नाम से लोडिंग समझ में आ रहा है ना, लेकिन लोडिंग यहाँ पे क्या होता है वेरी स्मॉल वैल्यू है ना, वेरी स्मॉल यहाँ पे जो लोडिंग है वो हमारी रहती है, सो दैट यहाँ पे जो पावर कंजप्शन है टेस्टिंग में वो क्या होता है बहुत ही कम होता है। तो इसके एक बार स्नैपशॉट ले लीजिएगा फटाफट से। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा मच लेस देन 60 वॉट।
चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे, induction type energy meter everything else remain same if the radial distance of the brake magnet. तो यहाँ पे देखो मैंने आपको इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर आपको दिखाया था, है ना, इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर दिखाया था, उसमें आपको दिखाया था ब्रेक मैग्नेट, सारी चीज़ें दिखाई थी, है ना। तो यहाँ पे देखो अब अगेन उतने एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे जो रोटेशन होता है हमारा डिस्क का और यहाँ पे जो रेडियल डिस्टेंस होता है ब्रेक मैग्नेट का, ये क्या होता है हमारा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इसको याद रखेंगे। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा N one upon N two is equal to कितना आ गया हमारा D one upon sorry D two upon D one. तो यहाँ पे क्या पूछा है कि हमारा जो रोटेशन है आपका वो कितना इंक्रीज होगा। तो देखिए यहाँ पे नथिंग बट वैल्यू रख दीजिएगा, so N one upon N two और यहाँ पे जो हमारा डी टू है ना, तो डी टू देखिए यहाँ पे जो डिस्टेंस हमारा ब्रेक मैग्नेट का कितना हो रहा है डिक्रीज बाय द टेन परसेंट है ना। तो टेन परसेंट इसका मतलब कितना हो गया हमारा हंड्रेड में से टेन गया तो जीरो पॉइंट नाइन ऑफ कितना हो गया हमारा D one upon D one. Okay, so this will get cancel out, यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा, so option is the right, sorry D is the right option, एक बार चेक कर लीजिएगा। ओके चलिए आप लोगों ने भी ऑप्शन ठीक बताया है, आगे बढ़ते हैं। The burden of current transformer is expressed है ना, तो देखिए बर्डन इज नथिंग बट क्या होता है हमारा रेटिंग, और जो रेटिंग होता है हमारा ट्रांसफार्मर का ये किसमें होता है हमारा वोल्ट इंटू एम्पियर में, तो नथिंग एल्स है ना, क्या हो जाएगा option B is the right option. Phantom loading arrangement energy meter consumption calibration test of watt meter is reduce because of, तो यहाँ पे देखिए अगेन यहाँ पे फैंटम मीटर का फैंटम का क्वेश्चन आ गया। तो यहाँ पे फैंटम लोडिंग में होता है क्या कि लोडिंग बेसिकली क्या होती है आपकी एब्सेंट होती है, ठीक है। तो क्या राइट ऑप्शन हो जाएगा, to reduce the losses sorry the absence of the load in the test है, मतलब बिल्कुल एब्सेंट नहीं होता, हाइपोथेटिकली स्मॉल लोडिंग आपकी प्रेजेंट होती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा यहाँ पे। कौशल क्या फिर से बताना है, फटाफट से बताइए। फैंटम लोडिंग, फैंटम लोडिंग का मतलब होता है कि यहाँ पे बेसिकली देखो कोई भी इंस्ट्रूमेंट होता है उसको हम क्या करते हैं कौशल जी, टेस्ट करते हैं ना बिफोर एक्चुअल लोडिंग में, मतलब ऑपरेशन में ले जाने से पहले आप उसको कनेक्ट करेंगे, सॉरी टेस्ट करेंगे, है ना। तो यहाँ पे आप टेस्ट करने के लिए क्या करोगे कि जैसे यहाँ पे कोई भी रेटिंग है ना, मशीन जो है हमारी या फिर कोई भी इंस्ट्रूमेंट है इसका कुछ ना कुछ रेटेड वैल्यूज़ होगा, है ना। अब उस रेटेड वैल्यूज़ पे ही तो आप उनको टेस्ट करोगे ना। अब जाहिर सी बात है जब टेस्ट करोगे तो वहाँ पे पावर लॉसेस होंगे कि नहीं होंगे यहाँ पे लोडिंग की वजह से। लेकिन फैंटम लोडिंग आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड कराती है कि यहाँ पे स्मॉल लोडिंग के साथ में इंस्ट्रूमेंट को टेस्ट किया जाता है और वो किसके इक्वल ही बिहेव करता है, हमारा एक्चुअल लोडिंग के साथ में ही बिहेव करता है, ठीक है कौशल। चलो अब देखिए इस वाले प्रश्न को यहाँ पे देखिए और यहाँ पे इसका गर्दा कैसे उड़ाएंगे, है ना। तो अब यहाँ पे देखो तो आप देखिए जो वाट मीटर होता है हमारा, वाट मीटर है ना, तो वाट मीटर में जो हमारी रीडिंग मिलती है ये क्या मिलती है आपको, वाट मीटर वन की जो रीडिंग मिलेगा वो क्या मिलेगा, root three V I cos है ना। मैं आर एम एस वैल्यू यहाँ पे लाइन वैल्यूज ले रहा हूँ, तो V I V I cos thirty minus phi है ना, कितना मिलेगा आपको thirty minus phi, watt meter one का रीडिंग। और यहाँ पे जो वाट मीटर टू होता है इसका रीडिंग क्या मिलता है आपको, root three V I cos thirty plus phi, thirty plus phi है ना। अब यहाँ पे देखिए फाई हमारा क्या होता है, फाई आपका जो है आपका पावर फैक्टर एंगल है हमारा, और यहाँ पे पावर फैक्टर क्या हो जाएगा हमारा, nothing but power factor will be cos phi. अब यहाँ पे देखो इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपको सिर्फ और सिर्फ ये दो इक्वेशन याद रखने की ज़रूरत है, बाकी ज़माने में कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है ना। दो इक्वेशन को याद रखिएगा, यहाँ पे आपका कोई भी आप आंसर यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं, जस्ट यहाँ पे फाइव का वैल्यू रख दीजिए ना। क्वेश्चन में क्या पूछा गया यहाँ पे देखिए W1 और W2 कैसे दे रखे हैं, इक्वल दे रखे हैं। तो अब W1 और W2 हमारे कब इक्वल होंगे, देखो यहाँ पे जो हमारा W1 और जो W2 है ये हमारे कब इक्वल होंगे, देखिए यहाँ पे जब आपका फाइव कितना होगा, फाइव शुड बी जीरो होगा कि नहीं होगा, सही है सर नो। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो W1 और W2 कैसा होगा आपके इक्वल होगा आपका, तभी हमारे दोनों वाट मीटर की रीडिंग कैसी होगी, इक्वल। तो यहाँ पे अब एक चीज़ का ध्यान रखना, क्वेश्चन में पावर फैक्टर पूछा या फिर पावर फैक्टर एंगल है ना, मतलब छोटी सी बात है लेकिन बहुत मोटी बात है ना, क्योंकि गलत हो जाएगा जीरो और वन दोनों ही यहाँ पे ऑप्शन आपके दे रखे हैं ना। तो इन्होंने क्या पूछा है, पावर फैक्टर, तो पावर फैक्टर कितना होगा, यूनिटी। फाई यहाँ पे कितना होगा, phi should be zero, power factor angle, लेकिन कॉस फाई है ना, कॉस फाई कितना होता है हमारा वन, बिकॉज फाई कितना होगा, कॉस जीरो कितना होगा, वन होगा ना। तो ये जो छोटी सी बात है ना इसका ध्यान रखेंगे बस। और यहाँ पे जो रीडिंग है इसको अपने जहन में उतार लेना। और यहाँ पे देखिए अगर यहाँ से इसका पावर फैक्टर निकालना हो तो दोनों रीडिंग का यहाँ पे सम कर दीजिए, तो यहाँ पे जो पावर फैक्टर निकलेगा हमारा कॉस फाई है, तो कॉस फाई की वैल्यू क्या निकलती है यहाँ पे, कॉस टेन इनवर्स ऑफ क्या निकलेगा आपका root three W one minus W two, W one minus W two divided by W one plus W two है ना। वाट मीटर वन और वाट मीटर टू का रीडिंग, इसको भी याद रखना डायरेक्टली है ना। वैसे अगर मान लो फॉर्मूले के फॉर्म में पूछ लिया तो, अदरवाइज यहाँ पे जो ट्रिक है ना इसी के थ्रू जाएंगे। चलो आगे चलते हैं। चलो नीरज थोड़ा सा और रह गया, अब तो ज़्यादा नहीं बचा, थोड़ा सा और बचा है ना, तो मुश्किल से दस मिनट का बचा होगा। तो यहाँ पे सभी लोग जोश और होश के साथ में बने रहें। देखिए यहाँ पे शिवानी, बबीता, पंकज, ये सभी लोग कितने देखिए अच्छे से गर्दा उड़ा रहे हैं यहाँ पे पंकज है ना, नीरज। तो यहाँ पे थोड़ा सा और कष्ट कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए ना सभी लोग बने हुए हैं जो आपके रेगुलर स्टूडेंट हैं।
देखिए यहाँ पे last sorry the least number of single phase watt meter required to, अब यहाँ पे देखो three phase four wire system दे दिया गया है ना, तो ध्यान रखना three phase four wire system में आपके जो नंबर ऑफ वाट मीटर की जरूरत होगी वो कितनी होगी हमारी, थ्री होगी। थ्री फेज थ्री वायर, वहाँ पे चाहे बैलेंस लोड हो चाहे अनबैलेंस लोड हो, वहाँ पे दो की जरूरत होगी N minus one watt meter की, है ना। लेकिन यहाँ पे देखिए कितना रखा है, थ्री फेज फोर वायर, तो इसको याद रखना कितनी की जरूरत होगी, थ्री वाट मीटर की। Which of the following transformer is the secondary always kept close? कौन से ट्रांसफार्मर में हमारी जो सेकेंडरी वो हमेशा कैसी रखी जाएगी, क्लोज, है ना। तो अब देखिए आपको पता है कि जो हमारा सीटी होता है करंट ट्रांसफार्मर है ना, तो करंट ट्रांसफार्मर में क्या होता है कि यहाँ पे जो प्राइमरी है, प्राइमरी में क्या होता है, फ्यू टर्न्स होते हैं ना, लेकिन जो सेकेंडरी है, सेकेंडरी में क्या होंगे, इसमें बहुत ज़्यादा टर्न्स होंगे ना। तो अब देखो यहाँ पे टर्न्स हमारे जितने ज़्यादा होंगे ना, टर्न्स जितने ज़्यादा होंगे वोल्टेज की वैल्यू हमारी ई की वैल्यू उतनी ही ज़्यादा होगी। अब आपने क्या किया, गलती से जो सेकेंडरी इसको क्या किया, ओपन कर दिया ना, तो आपको पता है कि ओपन सर्किट में क्या होता है, यहाँ पे वोल्टेज आएगा आपका ना, तो यहाँ पे इसके अक्रॉस ह्यूज वोल्टेज जाएगा, है ना, ह्यूज मतलब बहुत ज़्यादा हाई, यहाँ पे it produce very high huge voltage, जिसकी वजह से यहाँ पे इसका जो इंसुलेशन है इसकी क्या हो जाएंगी, धज्जियाँ उड़ जाएंगी, है ना। तो इंसुलेशन यहाँ से क्या हो जाएगा, इसकी धज्जियाँ उड़ जाएंगी इंसुलेशन के गया काम से, है ना। यहाँ पे इंसुलेशन गया काम से और इंसुलेशन जैसे ही फेल हुआ तो यहाँ पे क्या होगा, आग लग जाएगी जमाने में, है ना। जमाने में तो नहीं लगेगी यहाँ पे, लेकिन जो ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग है that may be burn. तो इसीलिए हमेशा जो हमारा पीटी हो, सीटी होता है, इसकी सेकेंडरी को क्या रखा जाता है, always kept close. Which of the following instrument has the highest torque to weight ratio among the given instrument? अब देखिए यहाँ पे अगर मैं जनरल एरर्स की बात करूं तो हमारे जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, इंस्ट्रूमेंट में जनरली दो टाइप के एरर होते हैं, एक टेम्परेचर एरर होता है, दूसरा हमारा कौन सा हो रहा है, फ्रैक्शन एरर, है ना। टेम्परेचर एरर, तो टेम्परेचर एरर के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं। दूसरा एरर कौन सा हमारा, फ्रैक्शन एरर, है ना। अब देखिए जो फ्रैक्शन एरर है हमारे, तो फ्रैक्शन एरर को हम मिनिमाइज करने के लिए क्या करते हैं, देखिए तो यहाँ पे टॉर्क अपॉन वेट रेशियो, जो हमारा टॉर्क अपॉन वेट जो होता है, अब देखो जो टॉर्क अपॉन वेट है ना, तो अब देखिए यहाँ पे टॉर्क अपॉन वेट का जो रेशियो है क्या रखा जाता है, ये रेशियो कैसा होना चाहिए, हाई। इसके लिए आपका देखिए वेट कैसा होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, टॉर्क क्या होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए आपका। अब जो पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट है, पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट में ये जो टॉर्क अपॉन वेट रेशियो सबसे हाई ज़्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि उसका वेट भी कम होता है और प्लस जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का वैल्यू वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई होता है ना। तो यहाँ पे जो हमारा पीएमएमसी है, पीएमएमसी में आपका ये आपका सबसे ज़्यादा हाई देखने को मिलता है। इसी वजह से जितना जो पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट है इसका जो सेंसिटिविटी है, सेंसिटिविटी क्या रहता है, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेंसिटिविटी जो है पीएमएमसी की देखने के लिए मिलती है ना। This is the reason. Okay, चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। What is the order of minimum displacement that can be use by the capacitive transducer, है ना। अब देखो इसको याद रखना, ये डेटाबेस क्वेश्चन है। जो हमारे कैपेसिटर टाइप के ट्रांसड्यूसर होते हैं वो आपका यहाँ पे वन माइक्रोमीटर तक का जो डिस्प्लेस हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है उसको मेजर कर सकते हैं।
Creeping in a single phase induction meter may be due to, तो यहाँ पे देखिए आपको मैंने बताया था कि vibration, over compensation, over voltage है ना, सभी की वजह से देखने को मिलता है। Okay so this is the last question है ना, तो यहाँ पे आके एंड होता है हमारे किसका, मैराथन सेशन का। चलिए, तो कैसा लगा सभी को, मज़ा आया? मज़ा आया हो तो फटाफट सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बताइएगा। लेकिन यहाँ पे जाने से पहले एक चीज़ ज़रूर बताइएगा कि यहाँ पे कल आप क्या चाहते हैं ना, कल आप एमसीक्यू ही चाहते हैं या फिर आप यहाँ पे चाहते हैं रिवीजन, कंप्लीट रिवीजन है ना, रिवीजन यहाँ पे कंप्लीट रिवीजन चाहते हैं। और रिवीजन में बताइए, पहला सब्जेक्ट है यहाँ पे पावर सिस्टम, और दूसरा सब्जेक्ट है यहाँ पे मशीन, तीसरा सब्जेक्ट है यहाँ पे नेटवर्क, और चौथा सब्जेक्ट है यहाँ पे मेजरमेंट। वैसे मेजरमेंट तो आप आपका करा ही दिया है मैंने। इन चारों में से आप क्या चाहते हैं? और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, पांचवा है आपका यहाँ पे बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। कमेंट करके सभी लोग बताएंगे तो it will help you also me. देखो मैं तो अपने मन से करा ही दूंगा कोई ना कोई, है ना। तो यहाँ पे thank you so much everyone, Shana and Payas, Preeti, Babita, everyone, है ना। कंप्लीट रिवीजन, कंप्लीट रिवीजन है ना। प्लीज़ सारे लोग यहाँ पे कमेंट कीजिएगा यार, जिससे मैं यहाँ पे समझ पाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पे सभी लोग जो है कंप्लीट रिवीजन की तरफ जा रहे हैं, और यहाँ पे जो मेजॉरिटी है वो किसकी जा रही है, यहाँ पे मशीन्स की जा रही है ना, मशीन्स। तो यहाँ पे कोई मशीन, ठीक है, देखो यहाँ पे सभी लोग जो है आपका मशीन्स की तरफ जा रहे हैं ना, ठीक है, तो मशीन रखते हैं ना। ओके, यूटिलाइजेशन को मैं उसके अंदर रख लूँगा, test series MCQ basic electronics. तो देखिए यहाँ पे ओके, तो मशीन का रिवीजन जो हम लोग डन करते हैं, तो जो मैं आपको मशीन जो है यहाँ पे रखूँगा, ठीक है, मशीन के साथ साथ मैं बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स भी रख लूँगा, ठीक है। तो अभी दो दिन है ना अपने पास में, कल और परसों है ना। तो यहाँ पे ठीक है, आप लोगों की जो डिमांड है वो किसकी, आपकी मशीन और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स की यहाँ पे डिमांड है ना। चलिए मशीन और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स को देख लूँगा। तो यहाँ पे हम यहाँ पे दो से ढाई से तीन घंटे में आपको कंप्लीट रिवीजन कराऊंगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, एकदम पूरा आपका डेडिकेटेड सेशन होगा आपका, जिसका पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो that will help you a lot. Okay, तो मिलेंगे कल अपन छः बजे, शांति में सभी लोग आ जाना अच्छे से, है ना। और इस तरह से आज भागना मत कि सर यहाँ पे भूख लग रहा है, प्यास लग रहा है ना। तो सभी लोग देख लिया मैंने यहाँ पे, नीरज आपका भी देख लिया कमेंट, ठीक है।
तो यहाँ पे कल सभी लोग छः बजे आ जाना और यहाँ पे कल हम लोग छः बजे गर्दा उड़ाएंगे अपन, ठीक है। चलो तो मिलते हैं कल आपसे। Thank you once again everyone, है ना। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद तहे दिल से, बहुत बहुत शुक्रिया सेशन को देखने के लिए, लाइक और शेयर करने के लिए। तो मिलते हैं कल आपसे, तब तक के लिए टिल then tata take care, bye bye. और अभी मैं आपको पीडीएफ भेजता हूँ किस पे, टेलीग्राम पे, सिंपल आपको सर्च करना अभिनय सिंह ऑफिशियल, है ना, वहाँ पे अभी जो टेलीग्राम इसको भेज दूंगा, है ना। Finally love you all and God bless you.